नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यदि study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों mppcs prelims के लिए हम लोग टेस्ट सीरीज लगातार देख रहे थे और पाँच टेस्ट पेपर इससे पहले आ चुके हैं। उम्मीद है कि आपने उन मॉक टेस्ट को हल किया होगा और उसमें जितने भी प्रश्न हैं उन्हें अच्छे से देखा होगा। अब ये छठवें नंबर का है, इसमें भी सेम फॉर्मेट है, मतलब 100 एमसीक्यूज हैं, bilingual फॉर्मेट में है, प्रश्न दूसरे हैं। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर ज़्यादा समय नहीं लगाते और आगे चलते हैं। देखिए पहला प्रश्न, इसमें यह कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दो स्टेटमेंट यहाँ देख लीजिएगा बहुत ध्यान से। पहले वाले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि जहांगीर महल ये मुगल सम्राट जहांगीर के सम्मान में राजा वीर सिंह बुंदेला के द्वारा बनवाया गया था और उसके बाद इसके बारे में बताया गया कि ये तीन मंजिला महल है और इसको बनाने के लिए जो पत्थर इस्तेमाल हुए हैं वो लाल और पीले बलुआ पत्थर हैं। इसकी दीवारों पर चित्र बनाए गए हैं, मतलब इसकी जो भित्तियां हैं, दीवारें हैं कमरों की, उन पर चित्रों से उसे सजाया गया है, ऐसे दिया है। तो आप बताइए इसमें से सही क्या है। वही चीज़ यहाँ अंग्रेजी में है कि कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहले वाले में कहा गया कि Jahangir palace was built by Raja Veer Singh Bundela in honour of Mughal emperor Jahangir और दूसरे वाले स्टेटमेंट में कहा गया कि it is a three stories palace built mainly with red and yellow sandstone, मतलब इसमें जो सैंडस्टोन यूज हुए हैं उनका कलर दिया है और साथ ही साथ इसके जो रूम की वॉल्स हैं उनको डेकोरेट करने के लिए पेंटिंग्स बनाई गई हैं। तो आप बताइए इसमें से सत्य कौन सा है। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, मतलब इसमें दोनों सही हैं, कुछ भी गलत नहीं है। राजा वीर सिंह बुंदेला ये जहांगीर को सपोर्ट करते हैं और बदले में जहांगीर इन्हें ओरछा का महाराजा घोषित कर देता है, मतलब शहजादे सलीम के रूप में ये अकबर के खिलाफ विद्रोह करता है और उसमें वीर सिंह बुंदेला का इन्हें पूरा पूरा सहयोग रहता है। ठीक है, और 136 कमरे इस पूरे जहांगीर महल में हैं जिन्हें कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर दो सूचियां बनी हुई हैं, लिस्ट है। एक तरफ फोर्ट दिया हुआ है और दूसरी तरफ उसके बिल्डर्स के नाम दिए हुए हैं। हर किले को बनवाने वाला शासक कौन कौन सा था इसमें दिया है। अब इसमें से कोई एक गलत है जो कि उसके बनवाने वाले व्यक्ति के साथ मैच नहीं करता है। तो आप देख लीजिए, यहाँ पर असीरगढ़ का किला है, इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ नीचे धार का किला है, फिर नरवर का किला है और अजयगढ़ का किला है। यहाँ पर इनके बनवाने वाले शासकों के नाम दिए हैं। तो असीरगढ़ का किला ये असीर राजा आसा के द्वारा बनवाया गया था। उसके बाद सुल्तान मोहम्मद तुगलक जो है ये धार का किला बनवाता है। राजा नरेंद्र शाह जो है ये नरवर का किला बनवाते हैं और अजय पाल जो है ये अजयगढ़ का किला बनवाते हैं, ऐसे दिया है। तो बताइए इसमें से गलत क्या है। प्रश्न पूरा आपके सामने है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा नरवर फोर्ट, जो कि नरेंद्र शाह के द्वारा बनवाया गया था, ऐसा इसमें कहा गया है और यही गलत है। नरवर का किला जो है एक पहाड़ी के ऊपर है। प्रायः किले जो इस प्रकार के पठारी क्षेत्र में होते हैं वो ऐसे पहाड़ियों पर होते हैं, बड़े दुर्गम होते हैं। तो ये नरवर का किला शिवपुरी जिले में पड़ता है और ये राजा नल के द्वारा बनवाया गया था। ठीक है, तो यहाँ बनवाने वाले का नाम गलत दिया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं।
इस प्रश्न में बात की जा रही है चीपा आर्ट के बारे में। चीपा कला में कपड़े पर डिजाइनिंग की जाती है, ऐसे दिया हुआ है, और ये किसके द्वारा की जाती है ये आपको बताना है। मतलब बुनाई की जाती है या मशीन का प्रिंट होता है या बुनाई और हाथ की छाप दोनों होती है या हाथ की छाप होती है। जैसे ये चीपा आर्ट है तो इसके अंदर कपड़ों पर डिजाइन बनाया जाता है, लेकिन डिजाइन बनाने के लिए कौन सी विधियों का इस्तेमाल किया जाता है वो नीचे दिया है, उसमें से आपको चुनना है, देख लीजिए। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा, हाथ की छाप इस पर होती है। ये जो चीपा आर्ट होता है इसके अंदर हाथ की छाप का इस्तेमाल किया जाता है और जो ट्राइबल लोग हैं उनके द्वारा इसे बनाया जाता है। आदिवासी प्रतीकों के छापे इस पर होते हैं और कला का एक उद्योग के रूप में ये पूरा उभार है, मतलब ये पूरा उद्योग के तौर पर उभरा है। चीपा कला का जो पारंपरिक केंद्र है वो बाग और जो उज्जैन वाला क्षेत्र है वहां पर पाया जाता है और इसे भैरूगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। इसका दूसरा नाम भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं, इसका डी वाला सही है। प्रश्न संख्या चार को देखिए। यहाँ पर जब बात स्थापत्यों की हो रही है तो भीमबेटका की चर्चा कर लेते हैं। भीमबेटका की गुफा जो है उसमें जो चित्र बने हुए हैं उनके संदर्भ में कुछ कथन दिया है। तो पहले स्टेटमेंट में कहा गया कि चित्रों के विषय जो है उसमें मानव और जानवरों की आकृतियां हैं, घोड़े और हाथी सवार जो व्यक्ति हैं वो भी दिखाई देते हैं। इसके साथ साथ जो दूसरा स्टेटमेंट है उसमें कहा जा रहा है कि भीमबेटका की मेसोलिथिक पेंटिंग आकार में छोटी है और शिकार के जो दृश्य है वो पूर्ववर्ती है। अब इसमें से आपको जो गलत स्टेटमेंट है वो चूज करना है। इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देख लीजिएगा। Consider the following statement with reference to Bhimbetka के पेंटिंग्स। पहले वाले स्टेटमेंट में कहा गया कि theme of paintings include human and animal figures, horse and elephant riders, मतलब इसमें जो हाथी और घोड़े पर सवार होकर चलने वाले इंसान है, अब इंसान ही सवारी करेगा तो वो दिखाई देते हैं। उसके साथ साथ ये बताया गया कि Mesolithic painting of Bhimbetka are smaller in size and hunting scenes are predominant. तो आप बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। ना तो पहला ही गलत है ना दूसरा ही गलत है, अर्थात दोनों सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। भीमबेटका का जो रॉक शेल्टर है ये मध्य भारत यानी मध्य प्रदेश में स्थित है और ये पुरातात्विक स्थल है, इसमें कोई डाउट नहीं है। प्रागैतिहासिक, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक जो समय है उसके अलग अलग पेंटिंग्स यहाँ पर दिखाई देती हैं। और मध्य प्रदेश में जो रायसेन जिला है उसमें ये भोपाल से लगभग 45 किलोमीटर दूर दक्षिण पूर्व में स्थित है और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ये आप जानते ही हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या पाँच में फिर से लिस्ट आ गई और इसमें से सही ढंग से जो मेल ना खाते हो वो आपको खोजने हैं, वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फोल्क ड्रामा दिया है और दूसरी तरफ उसका जो रीजन या लोकेशन है वो दे रखी है। तो यहाँ माच है, स्वांग है, काठी है और रहस है। ये जो नृत्य होता है उसी के अंदर नाटिका को समावेशित कर दिया जाता है, मतलब नाटक और नृत्य को मिक्स करके एक नई विधा का निर्माण किया जाता है और उसी को यहाँ पे फोल्क ड्रामा या लोक नाटक कहा जाता है। और इसका क्षेत्र दिया है, तो माच का जो क्षेत्र है वो मालवा दिया है, स्वांग का जो क्षेत्र है वो बुंदेलखंड है, काठी का जो क्षेत्र है वो निमाड़ है और रहस जो है ये को, जो कोरकू जनजाति है उसके द्वारा किया जाता है। रहस ये कोरकू जनजाति के द्वारा होता है और कोरकू जनजाति ये मध्य प्रदेश में भी पाई जाती है और महाराष्ट्र में भी कुछ हिस्सों में मिलती है। फिलहाल इसमें से आपको जो इनकरेक्ट है वो चूज करना है, देख लीजिए अच्छे से।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। इसमें जो रहस दिया हुआ है कोरकू ट्राइबल, ट्राइबल एरिया से जुड़ा हुआ, ये वाला गलत है। ओनली फोर वाला जो है इसमें यही गलत है, बाकी सब सही। रहस जो है ये छत्तीसगढ़ बिलासपुर संभाग वाला जो इलाका है उसमें एक आधुनिक लोक नाटक है। इसकी जो, इसका जो तरीका है वो कैसा है, ये मॉडर्न है और पूजा के साथ साथ मनोरंजन के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में इसको किया जाता है। मतलब ये धर्म से जुड़ा हुआ है, धार्मिक नाटक है। और रहस का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो रासलीला से जुड़ा है, तो मतलब भगवान कृष्ण का यहाँ पे इससे कनेक्शन जुड़ता है। खम्ब स्वांग जो है ये लोक नृत्य है और ये कोरकू जनजाति से जुड़ा हुआ है। खम्ब स्वांग जो होता है ये कोरकू से जुड़ा है, तो उसको आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, इसका सी वाला सही होगा। प्रश्न संख्या छह को देखिए। उस्ताद अमीर खान ये जाने माने भारतीय संगीत, शास्त्रीय संगीत के गायक हैं और ये किसके संस्थापक हैं? मतलब अलग अलग घरानों की स्थापना भिन्न भिन्न संगीतकार करते हैं, तो इसमें से किस घराने की नींव इन्होंने रखी है? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उस्ताद अमीर खान की। यहाँ रायगढ़ घराना है, मैहर घराना है, इंदौर घराना है और ग्वालियर घराना है। ये परंपरा होती है असल में, घराना जो है एक परिवार की तरह से होता है, तो उसके अंदर जितने भी म्यूजिशियन होते हैं या जितने भी संगीतकार होते हैं या गायक वादक होते हैं, वो सब उसके अंदर उसी परंपरा का पालन करते हैं। उनका एक गुरु होता है और उसी से वो दीक्षित होते हैं। फिलहाल इसमें बताइए, तो प्रश्न संख्या छः का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब ये है कि इनका संबंध इंदौर घराने से है, मतलब ये उसके संस्थापक हैं, संबंध ही नहीं बल्कि ये उसके फाउंडर हैं। ये हमने देखा। वैसे अगर देखा जाए तो आमिर खान जो हैं ये आमिर खान है असल में, तो ये जाने माने शास्त्रीय गायक और इंदौर घराने के संस्थापक हैं और जो संगीतकारों का पूरा एक परिवार है उसमें इनकी पैदाइश हुई थी और इनकी अनूठी गायन शैली के तौर पे इन्हें जाना जाता है। मतलब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, ख्याल के साथ जो ध्रुपद होता है उसको मिला दिया और एक मिक्स करके नई शैली को डेवलप किया। उन्नीस सौ सड़सठ में इनको संगीत कला नाटक अकेडमी का जो पुरस्कार है वो भी प्राप्त होता है और उन्नीस सौ इकहत्तर में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया जाता है, तो वो आप ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। सी वाला इसका सही है। प्रश्न संख्या सात, Which of the following is not, uh, not a book is written by Padmakar, यानी कविराज शिरोमणि इन्हें कहा जाता था और इनका वैसे नाम है पद्माकर। तो इसमें से कौन सी बुक जो है वो इनके द्वारा नहीं लिखी गई? नाम दिया है राम रसायन, गंगा लहरी या प्रबोध पचासा या रसिक प्रिया, ये सब किताबों के नाम हैं। तो इसमें से कौन सी किताब पद्माकर के द्वारा, यानी जिन्हें कविराज की उपाधि भी प्राप्त थी, कविराज शिरोमणि, उन्हों, उनके द्वारा नहीं लिखी गई? देख लीजिए और बताइए। और प्रश्न संख्या सात का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा रसिक प्रिया। रसिक प्रिया इन्होंने नहीं लिखा है, बाकी जितनी रचनाएं हैं वो इन्हीं की है। रसिक प्रिया किसकी रचना है? ये केशवदास की रचना है और वो ओरछा के राजा के दरबारी विद्वान थे, आप जानते ही हैं, उनके आश्रित थे। जबकि पद्माकर का देखा जाए अगर तो इनका जन्म सागर जिले में हुआ था, ये मध्य प्रदेश के सागर जिले में पैदा हुए थे और इनका मूल नाम प्यारे लाल था। जैसे मूल नाम इनका कुछ दूसरा रहता है जितने भी कवि या इस प्रकार के लोग रहते हैं, और जब ये लिखने लगते हैं, इनकी लेखनी चलने लगती है तो अपना नाम ये कुछ निक नेम रख लेते हैं। तो इनका मूल नाम प्यारे लाल था और जयपुर के महाराजा प्रताप सिंह ने इन्हें कविराज शिरोमणि की उपाधि दी थी, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, वैसे इनकी रचनाओं में और भी हैं, जैसे राम रसायन आपने देखा, वैसे ही यमुना लहरी है, प्रबोध पचासा आप देख ही रहे हैं, और बिरुदावलियाँ बहुत सारी इन्होंने लिखी हैं, मतलब वीर गाथाओं का ब्यौरा। इसके बाद प्रश्न संख्या आठ को देखिए। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो विचार तो आप पीछे से ही करते आ रहे हैं, यहाँ जो कथन है उन्हें देख लेते हैं। देवी अहिल्याबाई पुरस्कार ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है और इसकी स्थापना 1997 यानी उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी।
और दूसरे वाले स्टेटमेंट में कहा गया कि यह केवल आदिवासी लोक और पारंपरिक कलाओं में उत्कृष्टता के लिए महिला कलाकारों को दिया जाता है, मतलब इसका जो क्षेत्र है वो सिर्फ महिलाओं को ही दिया जाता है। अब आपको इसमें से जो करेक्ट स्टेटमेंट है वही चूज करना है। यहाँ वही चीज़ अंग्रेजी में है कि Devi Ahilyabai award is given by government of Madhya Pradesh and was founded in year 1997। और उसके बाद जो सेकंड स्टेटमेंट है उसमें कहा गया कि it is given to, uh, female artist, uh, artist only, मतलब केवल जो फीमेल आर्टिस्ट होती हैं ओनली उन्हीं को दिया जाता है, for excellence in tribal folk and traditional art. तो आप बताइए इसमें से सही कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दोनों सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये जो देवी अहिल्याबाई पुरस्कार है ये राज्य सरकार का पुरस्कार है, मतलब मध्य प्रदेश का, और ये सिर्फ महिलाओं को ही दिया जाता है। और पुरस्कार में जो यहाँ राशि प्राप्त होती है वो 2 लाख रुपया होता है, साथ में एक प्रशस्ति पत्र होता है, ये सब चीज़ें। और इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाली जो पहली महिला थी वो पंडवानी गायिका तीजन बाई थी, जिनके बारे में आप जानते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या 9। यहाँ पे नगारची के बारे में कहा जा रहा है। तो नगारची असल में क्या है, ये एक उप जनजाति है, यानी सब ट्राइब है। अब ये किस ट्राइब की उप ट्राइब है, यानी सब ट्राइब है, ये आपको चूज करना है। तो भील जनजाति से ये उप, उप शाखा के तौर पे निकली हुई है, या फिर कोल जनजाति की ये ब्रांच है, या फिर गोंड जनजाति से इसका संबंध है, या बैगा से इसका संबंध है। यहाँ पर बात हो रही है नगारची की। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, गोंड ट्राइब से इसका कनेक्शन है। और नगारची, ओझा, अगरिया, प्रधान और कुमार, ये मध्य प्रदेश में गोंड जनजाति की उप जनजातियों के तौर पे देखे जाते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 10, झलकारी बाई एक महिला सैनिक, अ, क्रांतिकारी आप कह सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और ये किसकी सेना में या किसके लिए काम करती थी? तो झलकारी का नाम आप जानते ही हैं, लक्ष्मीबाई से इनका कनेक्शन था। लक्ष्मीबाई की ये डमी थी एक तरह से, मतलब उनकी छद्म रूप धारणी थी और अंग्रेजों को ये चकमा दे देती हैं, मतलब अंग्रेज समझते हैं कि यही लक्ष्मीबाई हैं और इन्हीं के ऊपर टूट पड़ते हैं और रानी वहाँ से बचकर निकल जाती हैं। तो इन्होंने बहुत सपोर्ट किया था, ठीक है। तो इसका सी वाला सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 11, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर 3 स्टेटमेंट हैं और उसमें से जो करेक्ट है वही आपको चूज करना है। तो कहा गया कि 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को नई दिल्ली में ललित कला अकेडमी का उद्घाटन किया गया और यह केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित होता है, यानी इसको पैसा रुपया कहाँ से मिलता है, जो संस्कृति मंत्रालय है वो देता है। और ललित कला अकेडमी जो है ये दृश्य कला के क्षेत्र में गतिविधियों का निर्देशन करती है, ऐसे दिया हुआ है। तो आपको इसमें से बताना है कि सही कौन सा है। यहाँ वही चीज़ आप अंग्रेजी में देख रहे हैं कि जो ललित कला अकेडमी है वो इस्टेब्लिश की जाती है, यानी उसका उद्घाटन होता है, इस्टेब्लिश करने की बात नहीं है। वो डेट है 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन और इसको फंड जो प्राप्त होता है वो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से प्राप्त होता है। साथ ही साथ ये दिया है कि ये जो पूरी एकेडमी है ये जितनी भी विजुअल आर्ट की एक्टिविटीज़ होती हैं उनको सपोर्ट करती है। तो आप इसमें से सही को चुनिए। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें तीनों सही है, कुछ दिक्कत नहीं है, तीनों इसके बारे में परफेक्ट है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करना है आपको। तो एक तरफ कुछ पुस्तकों के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ लेखकों के नाम दिए हैं, मतलब बुक्स और ऑथर्स को आपस में मैच कराना है आपको। तो बंदी जीवन है, मेरी कहानी है, द अनटोल्ड स्टोरी है और साकेत है। यहाँ पर आप मिला लीजिए, मैथिली शरण गुप्त जी का नाम दिया है, ब्रजमोहन कौल का नाम दिया है, शचीन्द्र नाथ सान्याल का नाम दिया है और जवाहरलाल नेहरू का नाम दिया है। तो आप बताइए इसमें से कौन सा किससे मैच करेगा।
आप जानते हैं कि बंदी जीवन किसकी रचना है? ये शचीन्द्रनाथ सान्याल की रचना है, इसे आप आराम से मिला सकते हैं। उसके बाद साकेत ये महाकाव्य है और ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो मैथिली शरण गुप्त इनके द्वारा लिखा गया है। तो मतलब इसका ये है कि जो पहला वाला है उसका चौथा सही है और जो चौथा वाला है उसका पहला सही है, माफ़ कीजिएगा, जो पहला वाला है उसका तीसरा सही है और जो चौथा वाला है उसका पहला सही है। इस आधार पर इसे मैच कराएंगे। कोई दो अगर आप मिला लेते हैं तो बहुत आराम से आप विकल्प को चुन सकते हैं। ये एलिमिनेशन का तरीका होता है। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, उसी हिसाब से इसे मैच किया गया है, तीसरा चौथा दूसरा पहला। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए बंदी जीवन जो है इसे मैच करा लेते हैं, इसका डी वाला सही था। तो बंदी जीवन जो है ये सचिंद्रनाथ सान्याल की हो जाएगी। मेरी कहानी जो है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की है। द अनटोल्ड स्टोरी ये जो रचना है ये मैथिली शरण गुप्त जी की है, माफ कीजिएगा ब्रजमोहन कौल जी की है। और साकेत जो है ये रचना है मैथिली शरण गुप्त जी की, इस हिसाब से इसे मिलाएंगे। तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट है। इसके बाद तेरहवें नंबर के प्रश्न को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गुलाम वंश से जुड़ा हुआ नहीं है? मतलब इसमें से which of the following statement is not related to slave dynasty, जिसे कि मामलूक डायनेस्टी भी कहा जाता था। तो यहाँ ऐसा कहा गया कि भारत में गुलाम वंश का पहला शासक जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था और उसका समय ध्यान दीजिएगा 1206 से लेकर 1211। उसके बाद मोहम्मद गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को अमीर आखूर के पद पर प्रोन्नत किया था, यानी उसका प्रमोशन किया था। और उसके बाद जो सी, इसमें सी वाला स्टेटमेंट आप देख रहे हैं, उसमें कहा गया कि इल्तुतमिश ने भारत में सल्तनत काल में सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी करवाए, चांदी का टंका और तांबे के जीतल, ये इल्तुतमिश के द्वारा जारी करवाया गया। और मंगोलों से मुकाबला करने के लिए बलबन ने एक सैन्य विभाग को स्थापित किया जिसका नाम था दीवाने अर्ज। तो आप बताइए कि इसमें से गलत क्या है जो कि गुलाम डायनेस्टी से जुड़ा हुआ नहीं है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, भारत में गुलाम वंश। आप साफ साफ देख रहे हैं जो डेट है वही गलत है। ये जो डेट है कितने की हो जाएगी, यहाँ पे 1206 से लेकर 1209 वाला या 1210 वाला जो आसपास का समय है उसमें इसका शासनकाल रहता है और अंत में चौगान खेलते समय इसका, इसका, इसकी देहांत हो जाता है। ये आपने देखा। तो इसका जो ए वाला है वही गलत है, बाकी सब सही है। दीवाने अर्ज ये किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ये बलबन के द्वारा स्थापित किया गया था, मतलब इसमें जो पूरा संस्थापक है वहां से दिया हुआ है। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका ए वाला आंसर होगा, इसे हम चुनते हैं। प्रश्न संख्या चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो दो ही स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया कि इंडियन इंपीरियल गजेटियर और इसको विलियम विल्सन के द्वारा संकलित किया गया था, मतलब इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देख लीजिएगा, the Imperial Gazetteer of India was compiled by William Wilson Hunter, ये इनका पूरा नाम था। और उसके बाद ये बोला गया कि it was the first, it was first publish in 1881, मतलब इसका जो पहला पब्लिकेशन है वो 1881 में होता है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कथन कौन सा है, इसमें आपको जो करेक्ट है वो चूज करना है। प्रश्न देख लीजिए, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें दोनों ही सही है, कुछ गड़बड़ नहीं है। जो इंपीरियल गजेटियर आप देख रहे हैं ये पहली बार 1881 में पब्लिश होता है। इसमें 26 खंड होते हैं, 4 खंड जो है वो भारत के भूगोल और इतिहास के बारे में बताते हैं, इस प्रकार से। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 15, कंठाभरण वाणी विलास, ये एक पदवी है, उपाधि है, और अकबर ने ये उपाधि किसको दी थी? अलग अलग उपाधियों से उन्होंने अपने जो दरबार के नवरत्न थे उनको नवाजा था। तो ये कंठाभरण वाणी विलास ये किसको दिया गया था? इसमें सरल है, आराम से आप चुन, चुन सकते हैं। ये रामतनु पांडे को दिया गया था, जो कि वास्तव में तानसेन कहे जाते थे, इनका मूल नाम रामतनु पांडे था।
इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। विजयनगर साम्राज्य पर निम्नलिखित में से किन साम्राज्यों ने या किन डायनेस्टीज ने रूल किया था, ये आपको बताना है। तो संगम डायनेस्टी है, सालुव डायनेस्टी है, तुलुव डायनेस्टी है और अरवीडू डायनेस्टी है। आप देख लीजिए इसमें से कौन कौन सी डायनेस्टी ये विजयनगर शासन जो है या विजयनगर साम्राज्य है उस पर रूल करती है। तो आप जानते हैं कि ये चारों ही हैं, ये क्रम से संगम जो है ये सबसे पहली डायनेस्टी होती है और अरवीडू जो है वो सबसे लास्ट होती है। इस प्रकार से इनका रूल रहता है, तो इनका क्रम भी आप जानते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ जो विजयनगर साम्राज्य है इसकी स्थापना का समय कौन सा है? 1336 है। संगम वंश की नींव वहीं से पड़ती है। हरिहर और बुक्का अपने पिता के नाम से यहाँ संगम वंश की स्थापना करते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 17, गोपुरम एक स्मारक प्रवेश द्वार है, मतलब ये प्रवेश द्वार होता है और यह आमतौर पर तमिलनाडु के जो यहाँ वास्तुकला का नाम आपको चुनना है, उस प्रकार की वास्तुकला में हिंदू मंदिरों के प्रवेश द्वार को सजाने के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये वास्तुकला किस प्रकार की होती है जिसमें कि गोपुरम का निर्माण किया जाता है? जो हिंदू मंदिरों की शैली है वो यहाँ पे दी हुई है। इसमें नागर आप देख रहे हैं, बेसर देख रहे हैं और द्रविड़ देख रहे हैं। नागर जो है वो उत्तर भारत की शैली है, द्रविड़ जो है वो सुदूर दक्षिण की शैली है और बेसर जो है वो दोनों का मिक्सचर है जो कि बीच में यानी मध्य भारत में पाई जाती है। अब आप बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो स्पष्ट है इसका कौन सा होगा, ये द्रविड़ वाला हो जाएगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो सी वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट है। जो गोपुरम है ये स्मारक प्रवेश द्वार होता है और इस प्रकार के मंदिर आपको तमिलनाडु के अलावा आंध्र, केरल, कर्नाटक और दक्षिण भारत का जो एकदम बॉर्डर वाला उधर का हिस्सा है वहाँ भी दिखेंगे। और द्रविड़ वास्तुकला में पूरा जो आकार होता है उसमें घुमावदार शिखर की बजाय ज्यामितीय रूप से उसे ऊपर उठाया जाता है, ये उसका तरीका होता है। और भी बहुत सारी विशेषताएं हैं, फिलहाल इसका जो सी वाला आंसर है वो सही होगा। प्रश्न संख्या 18, अकबर के शासनकाल के दौरान लिखे गए जो साहित्यिक कार्य हैं उनको लेखकों से सुमेलित किया गया है। अब एक जो है वो गलत है, मतलब उसमें से एक जो रचना है वो उसके लेखक से मैच नहीं करती है, वही आपको चुनना है। तो यहाँ किताबों के नाम देख लीजिए, मुंतखबुल तवारीख है और उसके आगे लिखा हुआ है अब्दुल कादिर बदायूनी, ये इनका नाम था। तबकात अकबरी निजामुद्दीन के द्वारा लिखा गया है। इसके बाद तकमिला ए अकबर नामा, ये किताब का नाम है, ये इनायतुल्लाह के द्वारा लिखा गया है और सूर सागर को लिखने वाले संत तुलसीदास हैं। मतलब विकल्प जो है वो इतने सरल हैं कि बहुत आराम से आप चूज कर सकते हैं। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो स्पष्ट है कि डी वाला होगा। सूर सागर, साहित्य लहरी, सूर की सारावली, ये सब सूरदास की रचना है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो यहाँ तुलसीदास कहाँ से आ गए? तो डी वाला इसका हो जाएगा जो कि गलत है, बाकी सब सही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 19, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन को चुनिए, इसमें से करेक्ट आपको चूज करना है। तो देखिए पहला स्टेटमेंट ये बोल रहा है कि मुगल साम्राज्य के पतन के बाद मराठा सबसे शक्तिशाली देशज शक्ति के रूप में उभरते हैं, मतलब ये उठकर खड़े होते हैं और मराठों के उत्कर्ष का जो दायित्व है वो शिवाजी के कंधों पर होता है। इसके बाद मराठा ऐसे पहले शासक थे जिनके पास एकीकृत भारतीय राष्ट्र की संकल्पना थी। तो आप बताइए कि इसमें से करेक्ट क्या है, इसे अच्छे से देख लीजिए और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, बोथ दोनों ही सही है। वैसे अगर देखा जाए प्राचीन भारत की ओर हम अगर बढ़ जाते हैं तो जो मौर्य साम्राज्य था वो भी अखंड भारत की ही संकल्पना लेकर खड़ा हुआ था, लेकिन यहाँ जब बात हम मॉडर्न इंडिया की कर रहे हैं तो यहाँ फूट पड़ी हुई थी, राज्य आपस में ही झगड़ा कर रहे थे।
और अंग्रेज इन्हें लड़वा रहे थे। और उससे पहले मुगलों का भी यही काम था, मुगल जो है वो दबाने का प्रयास करते थे, उस पर राज करने की कोशिश करते थे। और ऐसे में मराठा एक बहुत संगठ संगठित शक्ति बनकर उभरते हैं और एकदम से औरंगजेब या जितने भी मुगल होते हैं उन्हें चौंका देते हैं। तो इनका संगठन बहुत प्रबल था और बाद में इनमें भी जो मतभेद आरंभ होता है तो ये बिखर जाते हैं। फिलहाल बोथ होगा इसका। अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या 20। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट हैं और जो गलत है वो आपको चुनना है। तो पहले वाले में कहा गया कि वंदे मातरम गीत जो है ये हमारा राष्ट्रीय गीत है। बंकिम चंद्र चटर्जी की जो प्रसिद्ध कृति है आनंद मठ, उनका उपन्यास है, उससे लिया गया है। आनंद मठ उपन्यास ये नील विद्रोह पर आधारित है और अठारह सौ सत्तानवे में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था। तो आपको ये बताना है कि इसमें से गलत कौन सा है। देखिए दूसरा वाला तो सफेद झूठ बोल रहा है, इंडिगो रिवॉल्ट से इसको कनेक्ट कर दिया है, तो ये दूसरा वाला तो नहीं होगा। अब इसके अलावा जो पहला और तीसरा है उसको विचार करके देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। दूसरा तीसरा दोनों गलत है इसमें। जो कांग्रेस के अधिवेशन की डेट और वंदे मातरम के गाए जाने की यहाँ घटना दिया हुआ है वो दोनों यहाँ पे गलत हो जाते हैं। तो इसका हम सी वाला ऑप्शन माफ कीजिएगा, इसमें जो बी वाला ऑप्शन है उसको चुनते हैं। ठीक है, देखिए वंदे मातरम गीत जो है ये लिखा कौन है आप जानते ही हैं, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या चटर्जी। और आनंद मठ नाम का जो उपन्यास है वो सन्यासी विद्रोह पर आधारित है, जो कि बंगाल क्षेत्र में काफ़ी विस्तृत और लंबे समय तक चलने वाला विद्रोह था। और उसमें जो सन्यासियों का जत्था होता है वो इसी गीत को अपना ध्येय वाक्य बनाकर गाता है और ध्वजा लेकर चलता है। अठारह सौ छियानवे का जो अधिवेशन था कांग्रेस का, ये अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन ही था, वहां पे वंदे मातरम को पहली बार गाया जाता है। नील विद्रोह यहाँ से अलग है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं, इसका बी वाला सही। प्रश्न संख्या 21, यहाँ पर सूची एक और सूची दो दी हुई है, उसे आपको मिलान करना है, लेकिन सभी मैच है पहले से, उसमें से कोई एक गलत है और जो गलत है वही आपको खोजना है। तो देखिए एक तरफ वनों के नाम दिए हैं और मध्य प्रदेश में वो किस क्षेत्र में पाए जाते हैं वो आपको बताना है। तो देखिए सागौन वन जो है ये होशंगाबाद, बैतूल और छिंदवाड़ा में फैले हुए हैं। साल वृक्ष के जो वन है वो सीधी, सीधी, उमरिया और मंडला में पाए जाते हैं, जिलावार दिया है। जो मिक्स प्रकार के फॉरेस्ट हैं यानी मिश्रित वन है वो भोपाल, जबलपुर और सागर जिले में देखे जाते हैं। कांटेदार जो झाड़ झंखट वाले वन है वो शिवपुरी, भोपाल और मुरैना में दिखाई देते हैं। तो आप बताइए कि इसमें से जो नॉट करेक्टली मैच है वो कौन सा है। प्रश्न आपने देखा, इसका जो डी वाला है वो सही हो जाएगा। कांटेदार वनों का जो क्षेत्र दे रखा है, मतलब जो थॉर्नी फॉरेस्ट है वो शिवपुरी, भोपाल और मुरैना में पाए जाते हैं, ये गलत है। कांटेदार वन ये शिवपुरी, भिंड और मुरैना में पाए जाते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा भोपाल में नहीं पाए जाते हैं, भिंड में पाए जाते हैं। तो शिवपुरी, भिंड और मुरैना जिलों में इनका विस्तार है। इसके अलावा जो मिक्स वन है वो आप देख ही चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 22, यहाँ पर जो वन स्थिति रिपोर्ट है यानी इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट है उसको हम लोग देख रहे हैं। अभी 2019 वाला वर्जन ही है। इसके बारे में कुछ कथन दिए हैं और दो स्टेटमेंट हैं, उस पर आपको विचार करना है और जो इसमें से गलत है वो चूज करना है। तो देखिए पहले वाले में वनावरण दिया है और दूसरे वाले में भी वनावरण दिया है, लेकिन पहले वाले में क्षेत्रवार दिया है और दूसरे वाले में प्रतिशत के हिसाब से दिया है। तो क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा राज्य आगे है और कौन सा पीछे है, और प्रतिशत के हिसाब से कौन सा राज्य आगे है और कौन सा पीछे है, ये दोनों आपको पता होना चाहिए। यहाँ क्रम दिया है, इसे देख लीजिए।
तो देखिए इसमें मध्य प्रदेश ये सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल मतलब वन क्षेत्रफल अपने पास रखता है। उसके बाद सेकंड पोजीशन अरुणाचल की है। इसमें जो थर्ड पोजीशन या तीसरा स्थान है वो छत्तीसगढ़ का है। चौथा स्थान ओडिशा का है और पांचवा स्थान महाराष्ट्र का है। अगर प्रतिशत के हिसाब से देखा जाए तो जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं यहाँ बाजी मार ले जाते हैं। फिलहाल इसमें दिया हुआ है कि मिजोरम में सबसे ज़्यादा वनों का प्रतिशत पाया जाता है और वो कितना है तो पचासी दशमलव चार प्रतिशत है, वो आंकड़ा भी देखना होगा। उसके बाद दूसरे नंबर पर अरुणाचल है जहाँ पे seventy nine point six three percent है और जो तीसरी पोजीशन है वो मेघालय की है और वो है seventy six point three three percent. तो आप बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं। देखिए इसका डी हो जाएगा, कोई भी इसमें से गलत नहीं है, दोनों ही सत्य हैं। जो इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट है उसमें अगर देखा जाए, मतलब I S F R की बात हो रही है, अधिकतम वन आवरण अगर क्षेत्रवार देखा जाए तो आंकड़ा ठीक है और मिजोरम में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद अरुणाचल है, उसके बाद तब मेघालय है, ये पूर्वोत्तर के राज्य हैं। हालांकि यहाँ वनों के वनों की जो मात्रा है या उनका जो घनत्व है उसमें गिरावट देखी गई है, लेकिन फिर भी अभी वनों की तादाद यहाँ ज़्यादा है। यहाँ तक हमने देखा। इसके बाद तेईसवें नंबर के प्रश्न को देखिए। इसमें कहा गया कि तापमान के लिहाज से मध्य प्रदेश का अधिकांश हिस्सा किस श्रेणी में आता है। तो यहाँ इसे लिखा हुआ है, इसे देख लीजिए। ये माइक्रो थर्मल श्रेणी है, मेगा थर्मल श्रेणी है, मध्य तापीय श्रेणी है या माइक्रो और मेगा दोनों इसमें आते हैं, मतलब दोनों को एक साथ देखा जाता है। यानी माइक्रो थर्मल कैटेगरी है, मेगा थर्मल कैटेगरी है, मिडिल थर्मल कैटेगरी है और माइक्रो मेगा दोनों प्रकार की। कौन सा होगा बताइए। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से अगर आप देखें तो जो करेक्ट आंसर है वो बी वाला हो जाएगा। मेगा थर्मल कैटेगरी के अंतर्गत इसको रखा जाता है। जो मध्य प्रदेश में तापमान की स्थिति है उसके आधार पर इसे इस कैटेगरी में डाला जाता है। तापमान के बारे में अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग इसी में आता है और इक्कीस मार्च के बाद मध्य प्रदेश में सूर्य जो है वो उत्तरायण होने लगता है। उत्तरायण पहले से ही होता है लेकिन यहाँ इक्कीस मार्च के बाद स्पष्ट रूप से देखा जाता है। और जब उत्तरायण होगा तो इसका मतलब यह है कि उत्तरी गोलार्ध में उसका प्रकाश ज़्यादा प्राप्त होगा, तो ऐसी स्थिति में ये तापमान को बढ़ाने लगता है, अर्थात गर्मी का मौसम आ जाता है। और 21 जून को सूर्य जो है वो कर्क रेखा पर लंबवत होता है और आप जानते हैं कि कर्क रेखा मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है। ये कुछ चीज़ें हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 24 को देखिए। यहाँ पर पेडोजेनेसिस के बारे में कहा जा रहा है। ये है क्या चीज़? ये सीखने की प्रक्रिया है, कीड़ों को इसमें पैदा किया जाता है, मिट्टी का निर्माण किया जाता है या कुछ भी नहीं किया जाता है? बताइए। पेडोजेनेसिस काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इसमें सॉइल फॉर्मेशन किया जाता है। ये जो विद्या होती है या प्रक्रिया होती है उसको पेडोजेनेसिस कहा जाता है और इसमें जितने भी पर्यावरण और इतिहास के प्रभाव हैं उनके द्वारा इसे कंट्रोल किया जाता है या खुद ही ये कंट्रोल होती है। जैव रासायनिक प्रक्रियाएं, ये मिट्टी के भीतर जो क्रम होता है, मतलब एनिसोट्रॉपी से कहा जाता है, उसे बनाने और नष्ट करने दोनों का कार्य करती है। तो ये मिट्टी निर्माण की प्रक्रिया है। इसके बाद पच्चीसवें नंबर के प्रश्न को देखिएगा। यहाँ पे नदियों के बारे में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी नर्मदा नदी से उसके दाहिने किनारे से जुड़ने वाली उसकी सहायिका नहीं है। नर्मदा की जितनी सहायिकाएं हैं उनकी दिशा भी देख लीजिएगा कि वो दाहिने से सपोर्ट कर रही है या बाएं से सपोर्ट कर रही है। तो यहाँ पे हथिनी नदी है, कनार नदी है, इसके अलावा तिंडोनी नदी है और शक्कर नदी है। काफ़ी अच्छे अच्छे नाम है। तो ये सहायिकाएं हैं, ये नर्मदा को सपोर्ट करती हैं। तो कौन सी इसमें से दाहिनी ओर से नहीं मिलती है, देख लीजिए।
इसमें अगर देखा जाए तो शक्कर रिवर जो है ये मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी जो है उन्हें दाहिनी ओर से सपोर्ट नहीं करती, ये वामपंथी नदी है, मतलब जो बायां तट है उधर से सपोर्ट करती है। और दाहिने किनारे से मिलने वाली जो नर्मदा में नदियां हैं उनका नाम याद रखिएगा, इसमें हिरन नदी है, टिंडोनी है, बरना है, कनार है, मान है, ऊटी है और हथनी है। जबकि बाएं किनारे से मिलने वाली जो नदियां हैं उसमें बरनार है, बंजारा है, शेर नदी है, शक्कर आपने देखा ही, दूधी है, तवा है, गजल, दोटी, कुंडी, देव, गोई, इस प्रकार की छोटी छोटी नदियां हैं जो कि बाईं ओर से सपोर्ट करती हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 26 को देखिए। यहाँ पे लेटराइट सॉइल के बारे में कुछ कथन दिए हुए हैं, उसमें से जो गलत है वो आपको चूज करना है। तो पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि लेटराइट जो है ये ग्रीक भाषा का शब्द है और ग्रीक भाषा में जो लेटर वर्ड होता है उससे इसे बनाया गया। और इस प्रकार की जो मिट्टी होती है इसमें आमतौर पर आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम काफ़ी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। लेटेराइट मिट्टी कम उपजाऊ मिट्टी होती है और यह मुख्य रूप से मध्य प्रदेश राज्य में जो उत्तर पश्चिमी हिस्सा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा क्षेत्र दिया है, उत्तर पश्चिमी हिस्सा है, वहाँ पर पाई जाती है। और लेटेराइट मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थों का काफ़ी हद तक अभाव होता है। तो आप इसमें से बताइए कि नॉट करेक्ट कौन सा है। ये प्रश्न पूरा आप देख रहे हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा। पहले वाले में ये कहा गया है कि ग्रीक वर्ड लेटर से इसको लिया गया है, मतलब ये लैटिन भाषा से लिया गया है, ग्रीक भाषा से नहीं लिया गया है। लैटिन शब्द जो है लेटर, उससे बनी हुई है लेटराइट, और इसमें जो उर्वरता है उसकी कमी होती है और आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम काफ़ी प्रचुर मात्रा में होता है। मध्य प्रदेश में मुख्य रूप से ये शिवपुरी, ग्वालियर, भिंड और मुरैना जिला जो है उसके उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में फैली हुई है। इसमें जो कम पदार्थ पाए जाते हैं जैसे नाइट्रोजन की कमी होती है, फास्फोरस की कमी होती है, जो ऑर्गेनिक कंपोनेंट होते हैं वो भी इसमें कम मात्रा में पाए जाते हैं। खेती के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं होती है, लेकिन इसमें अगर देखा जाए तो गेहूं, गन्ना और कपास जैसी जो फसलें हैं वो उगा ली जाती हैं, लेकिन बहुत अच्छी नहीं होती। फिलहाल आगे चलते हैं, इसका ए वाला ही गलत था, यहाँ पे जो ग्रीक वर्ड दिया है उसकी जगह पे लैटिन होगा। इसके बाद 27 को देखिए, यहाँ कहा गया कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान यानी पेंच नेशनल पार्क, इसकी लोकेशन क्या है। ये ईस्ट ऑफ सतपुड़ा हिल्स है, वेस्ट ऑफ सतपुड़ा हिल्स है, नॉर्थ ऑफ सतपुड़ा हिल्स है या फिर साउथ ऑफ, मतलब सतपुड़ा हिल के पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण किधर के, किधर ये दिखाई देता है ये आपको बताना है, किस दिशा में स्थित है ये पूछा गया है। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला, साउथ ऑफ सतपुड़ा हिल्स। जो पेंच टाइगर रिजर्व है ये सतपुड़ा की पहाड़ियों के दक्षिण में स्थित है। और इसमें अगर देखा जाए तो पेंच नदी यहाँ से होकर गुजरती है और इसीलिए इसको पेंच नेशनल पार्क कहा जाता है। इसके बाद अगर देखा जाए तो इसमें अभ्यारण्य घोषित होने की जो तारीख है वो 1965 है। राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा इसको 1975 यानी 1975 में मिलता है और बाघ अभ्यारण्य यानी प्रोजेक्ट टाइगर के तहत ये 1992 में आता है। ये इसकी विशेषताएं हैं, तो तीनों क्रम याद रखिएगा। फिलहाल इसका डी वाला सही। इसके बाद 28 को देखते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक और वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन, जिसे कि यूनेस्को आप कहते हैं, उसने अपने विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में किसे शामिल किया है? अभी लेटेस्ट वाला शामिल किया है, वो आपको चूज करना है। Recently which of the following has been included by national United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसे कि शॉर्टकट में यूनेस्को कहा जाता है, in its world network for biosphere reserve. तो ये कंचनजंगा है, पन्ना है, अगस्त्यामलाई है या पंचमढ़ी है, इसमें से कौन सा होगा?
तो इसमें अगर आप देखें तो इसका करेक्ट आंसर बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब ये है कि ये पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, जिसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये हाल ही में अभी शामिल हुआ है और पंचमढ़ी और अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व के बाद सूची में शामिल होने वाला ये मध्य प्रदेश का तीसरा बायोस्फीयर रिजर्व है। बहुत ध्यान से देखिएगा, मतलब यूनेस्को के द्वारा मान्यता प्राप्त ये तीसरा बायोस्फीयर रिजर्व है। और भारत में अब जो बायोस्फीयर रिजर्व है उनकी संख्या कितनी है? बारह। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या उनतीस, यहाँ पर चार स्टेटमेंट हैं और उन पर आपको विचार करके जो सही है उसका चुनाव करना है। तो केन और बेतवा जो नदियां हैं ये मध्य प्रदेश से निकलती हैं और ये यमुना को सपोर्ट करती हैं, मतलब यमुना की ट्रिब्यूटरीज हैं। और केन नदी उत्तर प्रदेश में बांदा जिले में यमुना और हमीरपुर में बेतवा से जाकर मिल जाती है। और केन बेतवा जो लिंक प्रोजेक्ट है वो एक नदी इंटरलिंकिंग परियोजना है, यानी नदी जोड़ो परियोजना है, जिसका उद्देश्य है मध्य प्रदेश में केन नदी के जो अधिशेष पानी है उसको मध्य प्रदेश में बेतवा में स्थानांतरित करना, ताकि सूखा प्रभावित जो बुंदेलखंड क्षेत्र है वहाँ पे सिंचाई का काम हो सके। और बेतवा नदी पन्ना बाघ अभ्यारण्य जो है वहाँ से होकर गुजरती है, तो जोड़ने में यही समस्या तो है कि वहाँ पे बहुत सारे जीवों का हैबिटेट नष्ट हो जाएगा। फिलहाल इसमें से सही कौन सा है, प्रश्न पूरा आप देख रहे हैं। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है, जो उनतीसवां आप देख रहे हैं, इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। यहाँ अगर देखा जाए तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो कौन सा होगा? सी वाला होगा, पहला, दूसरा, तीसरा। लेकिन जो चौथा वाला है वो गलत है। ये तीनों तो एकदम परफेक्ट है, वैसे भी दिखाई दे रहे थे, लेकिन बेतवा नदी जो है ये पन्ना बाघ अभ्यारण्य से होकर गुजरती है, ये बात गलत है। केन नदी जो है वो पन्ना, पन्ना बाघ अभ्यारण्य से होकर गुजरती है और केन और बेतवा जो है ये दोनों मध्य प्रदेश से ही जनरेट होती हैं और यमुना को सपोर्ट करती हैं। ये कुछ बातें हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या तीस, यहाँ पे नेशनल हाईवे नंबर थर्टी नाइन की बात हो रही है, तो ये मध्य प्रदेश को किस राज्य से जोड़ने का काम करता है? मतलब यहाँ राज्यों के नाम दिए हैं, तो बिहार और यूपी से जोड़ता है, महाराष्ट्र और यूपी से जोड़ता है, छत्तीसगढ़ और बिहार से जोड़ लेता है, या झारखंड और यूपी से जोड़ता है। बताइए, ये नेशनल हाईवे नंबर थर्टी नाइन है, इसे आपने देखा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा झारखंड एंड उत्तर प्रदेश। झारखंड और उत्तर प्रदेश से ये मध्य प्रदेश को जोड़ने का काम करता है और इसकी जो कुल लंबाई है वो आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। इसमें झांसी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, रेणुकूट, शक्तिनगर, गढ़वा, डाल्टनगंज, लातेहार, चंदवा और रांची, इतने सारे क्षेत्र कवर होते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को देखिएगा। इसमें पूछा गया कि चित्रकूट मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है। चित्रकूट की जो लोकेशन है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है? रीवा में है, शहडोल में है, सतना में है या फिर सीधी में है? तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर सतना हो जाएगा। सतना में ये पड़ता है। सतना जिले में एक प्रमुख पर्यटन स्थल है, धार्मिक आस्था का केंद्र है और ऐसा माना जाता है कि जो त्रिदेव हैं वो यहीं पर अवतार लिए थे, मतलब ब्रह्मा, विष्णु, महेश। और भगवान राम ने अपने निर्वासन काल में जो साढ़े ग्यारह वर्ष का समय था, चौदह साल का वनवास था, तो जो साढ़े ग्यारह साल था वो चित्रकूट में ही बिताया था। यानी एक लंबा समय तो वो गुजार चुके थे, लेकिन जब वनवास खत्म होने वाला था उसी समय मुसीबत आ जाती है, मतलब सीता जी किडनैप हो जाती हैं। और चित्रकूट में घाट और मंदिर ये देखने योग्य हैं, जैसे कि कामदगिरी है, भरत मिलाप है, जानकी कुंड है, रामघर है, ये सब है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बत्तीस, ताज उल माजिद, ये जो है इसकी लोकेशन कहाँ पे है? ताज उल मस्जिद इसका नाम है। तो ये जो मस्जिद है इसकी मध्य प्रदेश में किस जिले में लोकेशन पड़ती है? इंदौर में पड़ती है, भोपाल में पड़ती है, विदिशा में या होशंगाबाद में? इसे आप देख रहे हैं।
इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी वाला। बी बी का मतलब ये होता है कि भोपाल में इसकी लोकेशन पड़ती है। ये एक मस्जिद है और भारत की सबसे बड़ी मस्जिद कहा जाता है इसे, ये इसकी विशेषता है। और एशिया की भी सबसे जो बड़ी मस्जिदें हैं उनमें से एक है, मतलब सबसे बड़ी वाली तो नहीं है लेकिन उनमें से एक गिनी जाती है और भारत में ये सबसे बड़ी। इसका निर्माण किसने कराया था? तो इसका निर्माण नवाब शाहजहां बेगम के द्वारा करवाया गया था और मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर के शासनकाल में इसका जो निर्माण कार्य है वो स्टार्ट होता है। तो काफ़ी पुरानी है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तैंतीस, चंदेरी का किला किसने बनवाया था? इसमें बताइए चंदेरी का जो फोर्ट है वो किसके द्वारा बिल्ड करवाया गया था? तो इसको बनवाने वाले जो शासक हैं वो कीर्तिपाल हैं। इसमें से जो आप विकल्प देख रहे हैं तो डी वाला सही होगा, राजा कीर्तिपाल के द्वारा इसको बनवाया गया था। ग्यारहवीं शताब्दी में ये बनता है। इसका जो समय है वो कौन सा है? जो इलेवेंथ सेंचुरी का टाइम पीरियड है उस समय इसे बनवाया जाता है और ये बेतवा नदी के तट पर स्थित है। और कीर्तिपाल थे कौन? तो ये प्रतिहार राजा थे। ठीक है, आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या चौंतीस, यहाँ दो स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया कि मध्य प्रदेश विकास दिवस जो है ये छह अप्रैल को मनाया जाता है और मध्य प्रदेश पर्यटन दिवस जो है वो चौबीस मई को मनाया जाता है। ये राज्य स्तरीय दिवस है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है। प्रश्न आपने देखा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। ना तो पहला ही गलत है और ना दूसरा ही गलत है, दोनों सही है, कोई दिक्कत नहीं। अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या थर्टी फाइव यानी पैंतीस। यहाँ पर कुछ खनिजों के नाम दिए हैं, तो आपको ये बताना है कि जो झाबुआ डिस्ट्रिक्ट है एमपी का, उसमें इनमें से कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं। तो मैग्नीज है, बेराइट है, कोडमम है, मतलब कोरंडम इसे कहा जाता है। उसके बाद मार्बल है, रॉक फास्फेट है। इसमें से कौन कौन सा होगा देख लीजिए। कौन कौन से जो मिनरल्स हैं वो मध्य प्रदेश का जो झाबुआ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर पाए जाते हैं, बताइए। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी होगा। ये सब कुछ तो पाया जाता है, इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि ना पाया जाए। अगले प्रश्न को देखते हैं, थर्टी सिक्स, टू थाउजेंड इलेवन का जो सेंसस था उसके हिसाब से क्षेत्रफल के अनुसार जिलों का जो अवरोही क्रम है, अवरोही क्रम का मतलब ये होता है कि जो ज़्यादा क्षेत्रफल वाला है वो पहले रखा जाएगा और जो कम क्षेत्रफल वाला है वो सबसे अंत में रखा जाएगा, इसे डिसेंडिंग ऑर्डर कहा जाता है। तो वो अवरोही क्रम आपको चुनना है। देख लीजिए, छिंदवाड़ा है, सागर है, शिवपुरी है और बैतूल है, मतलब छिंदवाड़ा में सबसे ज़्यादा और बैतूल में सबसे कम, ये इसका मतलब है। उसी प्रकार से सागर, छिंदवाड़ा, शिवपुरी, बैतूल, ये क्रम बैठाया है, तो आप इन जिलों को देख लीजिए, इसमें से सही जो डिसेंडिंग ऑर्डर है वो कौन सा है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला ही सही है। छिंदवाड़ा, सागर, शिवपुरी और बैतूल, ये वाला जो सीक्वेंस है ये परफेक्ट है। छिंदवाड़ा का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, ग्यारह हज़ार आठ सौ पंद्रह स्क्वायर किलोमीटर है। सागर का जो क्षेत्रफल है वो करीब दस हज़ार दो सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर के आसपास आता है। शिवपुरी का जो है वो दस हज़ार छाछठ है और बैतूल का उससे भी कम है, तो आप जानते हैं कि वो दस हज़ार तिरालीस के आसपास है, मतलब बहुत कम अंतर है लेकिन कम तो है ही है। तो इसमें जो पहला वाला है वो सही है। इसके बाद थर्टी सेवन को देखिए, यहाँ पर दो स्टेटमेंट है जो सही हो वही, वही आपको चूज करना है। तो पहले वाले में कहा गया कि नेशनल सोयाबीन रिसर्च सेंटर, इसकी जो लोकेशन है वो इंदौर में है, मध्य प्रदेश में। और स्टेट सोयाबीन रिसर्च सेंटर जो है इसकी लोकेशन उज्जैन में है, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश को सोया स्टेट कहा जाता है क्योंकि सोयाबीन के उत्पादन में ये सर्वोच्च स्थान पर है भारत में, तो ये बड़ी बात है। इसके अलावा और भी बहुत सारे मध्य प्रदेश के उपनाम है, लेकिन उसमें से एक सोया स्टेट है। तो आप बताइए कि इसमें से करेक्ट कौन सा है।
प्रश्न आप देख रहे हैं, इसका दोनों सही है, कोई डाउट नहीं है, दोनों ही जो अनुसंधान केंद्रों की लोकेशन दी है परफेक्ट है। तो सी वाले को हम चुनते हैं और आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अड़तीस को देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट है। मध्य प्रदेश बैडमिंटन संघ की स्थापना 1946 में हुई थी और ये है कहाँ पर? तो जबलपुर में है इसकी लोकेशन। उसके बाद जो सेकंड स्टेटमेंट है उसमें बोला जा रहा है कि मध्य प्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन इसकी स्थापना 1957 में हुई थी। दोनों की डेट और जो लोकेशन है उसको ध्यान दीजिएगा। अब इसमें से बताइए कि करेक्ट कौन सा है, जो सही है वही आपको चुनाव करना है। प्रश्न पूरा आपने देखा, देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, दोनों सही है, इसमें कुछ भी गड़बड़ नहीं है, दोनों एकदम परफेक्ट है। आगे चलते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो जो टेबल टेनिस एसोसिएशन है इसकी स्थापना 1957 में होती है और ये भी जबलपुर में ही है। इसके बाद प्रश्न संख्या उनतालीस को देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी रतलाम जिले से होकर नहीं गुजरती है? तो अब आपको जो नदियां हैं, नदियों का मायका मध्य प्रदेश को कहा जाता है, तो कौन सी नदी कहाँ से उद्गम उसका होता है, कौन कौन से जिलों से होकर बहती है, ये भी आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे पिंगला नदी का नाम दिया है, मालिनी है, माही है और कूनो है। इसमें से बताइए कि कौन सी जो नदी है वो रतलाम डिस्ट्रिक्ट से होकर नहीं गुजरती। प्रश्न आपने देखा, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि कूनो जो है या कुनो इसे कहा जाता है, ये वाली नदी रतलाम से होकर नहीं गुजरती है, ये श्योपुर जिले से होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश में जो श्योपुर डिस्ट्रिक्ट है वहां से होकर गुजरती है। और बाकी जितनी नदियां आप देख रहे हैं जैसे कि पिंगला है, मालिनी, माही, छिपरा, कनेरी, चंबल और करण, ये सब रतलाम से होकर गुजरती है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चालीस को देखिए। माखनलाल चतुर्वेदी को किस उपनाम से पुकारा जाता था? माखनलाल चतुर्वेदी मध्य प्रदेश के रत्न थे, आप जानते ही हैं, और इन्हें को, जो उपनाम इनका निक नेम था वो कौन सा था बताना है आपको। दादा कहा जाता था, आधुनिक चाणक्य कहा जाता था, एक भारतीय आत्मा मतलब एन इंडियन सोल कहा जाता था, या इसमें से कोई भी संबोधन नहीं था। तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका सी वाला होगा, इसे इन्हें जो संबोधन दिया गया था वो भारतीय आत्मा का था, ये इनका संबोधन था। और लेफ्टिनेंट लक्ष्मण सिंह गौर जो थे उनको दादा कहा जाता था, जबकि द्वारका प्रसाद जो थे उनको आधुनिक चाणक्य कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। फोर्टी वन, यहाँ तीन अलग अलग दिया हुआ है और पूछा गया है कि कौन सी इमारत चार्ल्स कोरिया के निर्देशन में बनवाई गई थी। चार्ल्स कोरिया के निर्देशन में या उसके अंडर में कौन सी इमारत को डिजाइन किया गया था? तो भारत भवन भोपाल का, एलआईसी बिल्डिंग जो दिल्ली की है वो, और ब्रिटिश लाइब्रेरी दिल्ली की, इसमें से कौन कौन सी इनके निर्देशन में बनती है बताइए। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, तीनों ही, तीनों ही इन्हीं के गाइडेंस में बनती है, ये सही बात है। पद्मश्री और पद्म भूषण जैसे पुरस्कार इनको दिए गए थे चार्ल्स कोरिया को, और आज़ादी के बाद भारत की जो वास्तुकला है उसको विकसित करने में इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल था। इनकी जो बेहतरीन डिज़ाइन है उसमें आप देखते हैं भारत भवन भोपाल का, एलआईसी बिल्डिंग दिल्ली की, इसके अलावा जवाहर कला केंद्र जयपुर का, ये भी इन्हीं के द्वारा डिजाइन किया गया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बयालीस को देखिए। मध्य प्रदेश विधानसभा के पहले प्रोटेम स्पीकर कौन थे? प्रोटेम स्पीकर के नाम आपको पता होने चाहिए, तो जो पहले वाले थे वो कौन थे? ये कुंजीलाल दुबे थे, अर्जुन सिंह थे, काशी प्रसाद पांडे थे या रत्नाकर जी थे? बताइए।
तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला, काशी प्रसाद पांडे ये पहले प्रोटेम स्पीकर बनते हैं। मतलब मध्य प्रदेश की पहली, दूसरी और तीसरी जो तीनों विधानसभाएं होती हैं उसमें इन्हें प्रोटेम स्पीकर के तौर पे चुना जाता है तीन बार। और प्रोटेम एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है कि समय के लिए, मतलब इसे फॉर द टाइम बीइंग कहा जाता है अंग्रेजी में। और अनुच्छेद 100, अगर संविधान को आप देखें तो 180 क्लास 1 जो है उसमें प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति की बात कही गई है और राज्यपाल को इसकी शक्ति प्राप्त है, ये आपने देखा। इसके बाद 43 को देखिए, 43 में कहा गया कि भारत के संविधान में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस आर ये किससे जुड़ा हुआ है, मतलब इसमें किस चीज़ का प्रावधान किया गया है। तो आप जानते हैं कि इसमें किसका प्रावधान किया गया है। इसके अंदर जो नगर पालिकाओं की संरचना है उसका उल्लेख प्राप्त होता है, तो बी वाला इसका सही है, कंपोजिशन ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज। अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या 44, 2019 का जो लोकसभा चुनाव था उसमें भारतीय जनता पार्टी को मध्य प्रदेश राज्य में कितनी सीटें प्राप्त होती हैं? सीटों की संख्या जो इन्होंने प्राप्त की थी 28 थी, 29 थी, 27 थी या 26 थी। तो इसमें अगर देखा जाए तो 29 में से 28 सीटें जो हैं इन्हें प्राप्त होती हैं। यहाँ आप देख रहे हैं बहुत अच्छा रिकॉर्ड इनका है। छिंदवाड़ा निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय कांग्रेस मतलब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नकुलनाथ ने चुनाव जीता था और 28 सीटें जो थी वो बीजेपी की थी। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 45, यहाँ दो स्टेटमेंट है, जो सही है उसको आपको चुनना है। तो भारत में संविधान का जो अनुच्छेद है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 233, उसमें जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति का पूरा प्रावधान है। और भारत के संविधान में अनुच्छेद 235 जो है उसमें अधीनस्थ न्यायालयों पर कंट्रोल की बात कही गई है, ये आप देख रहे हैं। तो आर्टिकल 233 of constitution of India is related to appointment of district जजेस। उसी प्रकार से दूसरे में दिया है कि कंट्रोल ओवर सबऑर्डिनेट कोर्ट। तो बताइए इसमें से सही क्या है, प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी वाला, दोनों सही है। अनुच्छेद के अंदर क्या चीज़ें हैं वो परफेक्टली इसमें दी हुई हैं। इसके बाद 46 को देखते हैं, तडवी क्या चीज़ है। तो तडवी एक उप जनजाति है, मतलब जैसे पीछे आपने सब ट्राइब देखा तो वैसे ही ये है। अब ये किस जनजाति की उप जनजाति है ये आपको चुनना है। तो ये कौन सी ट्राइब होगी, गोंड होगी, बैगा होगी, भील होगी या फिर मढ़िया होगी, इसमें नाम दिया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि ये भील की उप जनजाति है, जो भील आदिवासी होते हैं उनकी उप जनजाति है। और भील जनजाति जो है उसकी अन्य उपजातियां भी हैं, जैसे बरेला है, भिलाला है, पटेलिया है, रत्था है। और ये धार झाबुआ और अलीराजपुर वाला जो क्षेत्र है, इसके अलावा बड़वानी, खरगोन, रतलाम और बुरहानपुर काफ़ी बड़े पैमाने पर फैले हुए हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका सी वाला सही है। 47 को देखिए, ग्रामीण आजीविका मिशन की जो महिलाएं हैं उनके द्वारा दीदी वाहन सेवा ये कहाँ पर शुरू की गई, मतलब दीदी व्हीकल सर्विस जो है इसको लॉन्च किया गया है वुमेन्स के द्वारा और ये रूरल लिवलीहुड मिशन के तौर पे देखा जा रहा है। तो ये कहाँ पे लॉन्च हुई है, भोपाल में, ग्वालियर में, इंदौर में या फिर झाबुआ में। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, झाबुआ में इसको लॉन्च किया जाता है। आदिवासी बहुल क्षेत्र है झाबुआ और 21 मई 2020 को, इसमें डेट याद रखिएगा, 21 मई 2020 की जो तारीख थी उसमें इसे लॉन्च किया जाता है। और इसमें सुरक्षित प्रसव और जितनी भी इमरजेंसी सर्विसेज होती हैं उनको वाहन के जरिए पूरा किया जाएगा। और ग्रामीण आजीविका मिशन की जो महिलाएं हैं वो झाबुआ का जो पेटलावद विकास खंड है, ब्लॉक है, उसके 29 गांवों में 10 ग्राम पंचायतों में ये सेवा शुरू कर रही हैं। और महिलाएं जो हैं वो वाहन सेवा का जितना खर्चा होता है वो अपनी बचत से उसे पूरा करती हैं, बहुत बड़ी बात। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। 48, मध्य प्रदेश सरकार में पर्यटन, संस्कृति और अध्यात्म मंत्री कौन है? यहाँ पे अध्यात्म के क्षेत्र में भी मंत्री को नियुक्त करने की बात आ गई। फिलहाल देखिए, ओम प्रकाश सखलेचा है या फिर अरविंद सिंह भदौरिया है या उषा ठाकुर है या मोहन यादव है, इसमें से कौन से हैं?
तो इसका सी हो जाएगा, ये सुश्री उषा ठाकुर है, यहाँ आपने देखा। ये मध्य प्रदेश सरकार में इस मंत्री की हैसियत से है। और ओम प्रकाश सखलेचा को आपने देखा तो ये सूक्ष्म लघु और जो मध्यम उद्यम है, इसके अलावा विज्ञान और प्रौद्योगिकी प्रभार इन दोनों को संभाल रहे हैं। और अरविंद सिंह भदौरिया जो है ये सहकारिता लोक सेवा प्रबंधन इस, इस क्षेत्र में जो मिनिस्ट्री है उसको संभाल रहे हैं। मोहन यादव जो है ये उच्च शिक्षा मंत्री हैं। फिलहाल इसका सी वाला सही है। आगे चलते हैं, उनचासवें को देखिए। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है, इसका रंग मिट्टी के जैसा होता है और बॉक्साइट मध्य प्रदेश में जबलपुर, कटनी, सतना और जो रीवा जिले हैं वहां पर पाया जाता है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है। यहाँ बात हो रही है एल्यूमिनियम के अयस्क बॉक्साइट की, तो पहला वाला तो सही है, लेकिन बाकी दो जो है उन पर विचार कर लीजिएगा। इसमें से आपको इनकरेक्ट चूज करना है। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें से कुछ भी गलत नहीं है, दोनों सही है, दोनों नहीं बल्कि तीनों सही है और इसीलिए हमने देखा इसे। मिर्जापुर जो उत्तर प्रदेश का है वहाँ पे रेणुकूट संयंत्र को अमर अमरकंटक का जो बॉक्साइट है उसकी आपूर्ति की जाती है, मतलब वहाँ से आपूर्ति की जाती है। तो कच्चे माल का क्षेत्र आपको पता होना चाहिए। फिलहाल इसका डी वाला सही है। इसके बाद फिफ्टी को देखिए, वाहन कारखाना जबलपुर का ये कब स्टैब्लिश किया गया था, यानी व्हीकल फैक्ट्री जो जबलपुर की है उसकी स्टैब्लिशमेंट की डेट कौन सी है बताइए। तो इसकी जो डेट है वो सी वाली है, यानी 1969 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। यहाँ पर आप देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, वाहन फैक्ट्री ये सशस्त्र सेना की जो परिवहन आवश्यकता है उसको पूरी करने के लिए एक समर्पित इकाई है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या इक्यावन, नोकरेक को किस वर्ष एक जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र के तौर पर घोषित किया जाता है? नोकरेक जो यहाँ पे बायोस्फीयर रिजर्व है उसको डिक्लेयर कब किया जाता है? तो 2007, 2009, 2011 या फिर इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। 2009 में इसको डिक्लेयर किया जाता है, एक जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के तौर पर घोषित किया जाता है, वो डेट है 2009 की। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बावन को देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय उद्यानों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है या कौन से सही है, एक से ज्यादा हो सकता है। तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान ये छोटा नागपुर के पठार पर स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है और यह पार्क जो है ये झारखंड के लातेहार और पलामू जिलों में फैला हुआ है, ये आप देख रहे हैं। तो बताइए इसमें से सही कौन सा है। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, इसमें दोनों सही है। बेतला जो है राष्ट्रीय उद्यान ये झारखंड का जो लातेहार और पलामू वाला क्षेत्र है उसमें फैला हुआ है और 1974 में ये प्रोजेक्ट टाइगर के तहत बाघ आरक्षित क्षेत्र बनने वाला भारत का जो पहला राष्ट्रीय उद्यानों का पूरा गुट है उसमें से एक है, काफी पुराना है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं, इसका सी वाला सही। प्रश्न संख्या तिरपन को देखिए, वलित पर्वत यानी जो फोल्डेड माउंटेन्स होते हैं उनके बारे में दो स्टेटमेंट इसमें दिए हैं और उसमें से आपको सही कथन चुनना है। तो देखिए इसमें वलित पर्वत ज्वालामुखी गतिविधि के साथ निकटता से जुड़े होते हैं और कुछ उदाहरण जैसे कि हिमालय पर्वत है, एंडीज है, आल्पस है, मतलब ये सब जो है ये फोल्डेड माउंटेन है। तो आप बताइए कि इसमें से कौन सा सही है। प्रश्न आपने देखा, इसका भी सी हो जाएगा, इसमें दोनों सही है। ज्वालामुखी की क्रिया होती है तभी तो पर्वत निर्माण या बहुत सारी चीजें बनती हैं, मतलब ज्वालामुखी का उद्गार ये नई जमीन को पैदा करता है और नए नए पर्वत खड़े करता है। टेक्टोनिक जो मूवमेंट होते हैं वो इसके लिए उत्तरदायी होते हैं और इसमें दोनों सही। वलित पर्वत का मतलब क्या होता है, ये मोड़दार पर्वत होते हैं, मतलब दोनों तरफ से संपीड़न बल काम करता है और बीच की जमीन ऐसे उसमें मोड़ पड़ जाता है और यही जब ज़्यादा ऊंचा हो जाता है तो पर्वत बन जाता है। तो हिमालय जो है वो नवीनतम वलित पर्वतों का पूरा एक झुंड है।
इसके बाद चौवनवे को देखिए, सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए तो ग्रह दिया है और उपग्रह दिया है, मतलब किस प्लेनेट का जो यहाँ पे सैटेलाइट है वो कौन सा है। यहाँ पर बात नेचुरल सैटेलाइट की हो रही है। तो बृहस्पति का जो उपग्रह है इसे मिलान करना है आपको। बृहस्पति है, शनि है, मंगल है और यूरेनस है। मतलब इसमें ये ग्रहों के नाम है और उपग्रहों के नाम में यूरोपा को आप देख रहे हैं। यूरोपा के अलावा रिया है, एरियल है और फोबोस है। मिलाकर देखिए, सरल है, आराम से मिल जाएगा। और हाँ, उपग्रहों की संख्या किसकी ज़्यादा है, बृहस्पति की या फिर शनि की? तो यहाँ अगर देखा जाए तो जो सैटर्न है उसके उपग्रहों की संख्या अब ज़्यादा हो गई है, बयासी उपग्रह उसके पास हैं और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है कि सौ के आसपास इसके सैटेलाइट हो सकते हैं, अभी खोजे नहीं गए। बृहस्पति इससे पीछे हो गया। इसे देख लीजिए और मिलान करके बताइए। तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा। बृहस्पति का यूरो, यूरोपा है, शनि का जो है वो रिया है, मंगल का फोबोस है, आप जानते हैं डीमोस और फोबोस दो ही है उसके, और यूरेनस, यूरेनस का जो यहाँ पे सैटेलाइट है वो कौन सा है, एरियल है। ये इसकी मैचिंग हो जाएगी। तो हमने इसमें जो बी वाला ऑप्शन है उसको चूज किया, ये बी वाला इसका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखिए पचपनवा, और इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक उच्च उपज वाला चावल का किस्म है या वेराइटी है, और राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक उसमें इसको डेवलप किया गया है। तो ये नस्ल कौन सी है चावल की? पूर्णा है, गंगावती अगेती है और सी आर सुगंधा धान है, ये नाइन हंड्रेड नाइन ये इसका नंबर है। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला। ये सभी तो है जितने भी हैं, इन्हें चावल अनुसंधान संस्थान जो कटक वाला है वहाँ पे डेवलप किया गया है और ये काफ़ी अच्छी उपज देते हैं। और इसमें जितने भी वेराइटी आप देख रहे हैं इनके अंदर सुगंध पाई जाती है, खुशबू होती है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छप्पन। ये जंगल मुख्य रूप से उन क्षेत्रों में स्थित हैं जहां पर वार्षिक वर्षा का जो मात्रा है वो सत्तर से लेकर सौ सेंटीमीटर के बीच का है और ये केंद्र जो गंगा के मैदान है उनसे दक्षिण भारत तक फैले हुए हैं। तो ये कथन किन जंगलों पर सही बैठता है? यहाँ जंगलों के बारे में दिया है तो अल्पाइन फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट है और नॉन ऑफ द एबव है। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे सदाबहार और शुष्क पर्णपाती भी हैं। तो बताइए इसमें से कौन से जंगल के बारे में ये कहा जा रहा है? तो इसमें आप जैसा देख रहे हैं एवरग्रीन फॉरेस्ट तो होगा नहीं, क्योंकि वर्षा का जो प्रतिशत दिया है वो सत्तर से सौ सेंटीमीटर। अब बाकी जो है उन पर देख लीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन होते हैं, यानी ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट होते हैं, जो कि एक खास मौसम में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सत्तावन को देखिए। कौन सा एक स्थल सीमा से घिरा हुआ देश नहीं है, मतलब लैंड लॉक कंट्री इसमें से कौन सी नहीं है वो आपको बतानी है। भू आवेष्टित देश या लैंड लॉक कंट्री जो होती है उसका मतलब क्या है, चारों ओर से अन्य देश या अन्य जो क्षेत्र हैं वो उसको घेरे रहते हैं। जैसे मध्य प्रदेश एक लैंड लॉक स्टेट है भारत में, चारों ओर से अन्य राज्यों की सीमाएं इसको घेरे हुई हैं, कोई भी सीमा इसकी समुद्र से या जलीय क्षेत्र से नहीं लगती। अब यहाँ पे चाड, दक्षिणी सूडान, उज्बेकिस्तान और लीबिया, इसमें से कौन सा लैंड लॉक नहीं है ये बताइए। तो आप जानते हैं कि ये लीबिया है, अगर आपने मैपिंग अच्छे से की है तो आप आराम से पकड़ लेंगे। लीबिया एक अफ्रीकी देश है और उत्तर में भूमध्य सागर से ये घिरा हुआ है, तो समुद्र का यहाँ पे टच है, इसलिए ये लैंड लॉक नहीं है। बाकी जितने हैं वो स्थल अवरुद्ध हैं।
इसके बाद अट्ठावनवे को देखते हैं। त्रिशूर पूरम, ये एक वार्षिक हिंदू उत्सव है। अब ये कहाँ पर आयोजित किया जाता है आपको बताना है, कर्नाटक का है, ओडिशा का है, तमिलनाडु का है या फिर केरल का है, बताइए। तो ये केरल का है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, ये केरल का फेस्टिवल है, हिंदू फेस्टिवल है। और पूरम मलयालम महीने में जो मेडम होता है, यानी अप्रैल मई का सीजन होता है, उस समय का मौसम कहा जाता है। और कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के चलते इसको पहली बार रद्द कर दिया गया और इसी वजह से ये क्वेश्चन बना है। देखिए, इस प्रकार के जो ऊटपटांग प्रश्न होते हैं, मतलब किसी त्यौहार के बारे में पूछ लिया या किसी व्यक्ति विशेष के बारे में या किसी प्रजाति के बारे में पूछ लिया, तो इसका मतलब यह है कि वो करंट अफेयर का मुद्दा है, वो करंट अफेयर में कहीं ना कहीं आया होगा और इसी वजह से उससे प्रश्न बना है। फिलहाल इसका डी वाला सही। इसके बाद 59 को देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर अक्षांशीय विस्तार दिया है 8 डिग्री नॉर्थ से लेकर बा-, 12 डिग्री नॉर्थ का जो समय है, मतलब हमारी जो अर्थ है उसमें अक्षांश और देशांतर रेखाएं पाई जाती हैं। तो अक्षांशीय विस्तार जो है वो 8 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 12 डिग्री उत्तरी अक्षांश है और 71 डिग्री जो पूर्वी देशांतर है वहाँ से लेकर 74 डिग्री जो पूर्वी देशांतर है उसमें बिखरे हुए जो द्वीप हैं वो कैसे हैं, प्रवाल द्वीप हैं, ये कहा गया, मतलब, अ, बिखरे हुए द्वीप समूह है ये कहा गया। और उसके बाद देख लीजिए यह द्वीप समूह जो है ये प्रवाल यानी जो कोरल होता है उसके डिपॉजिट से बना हुआ है, अर्थात ये द्वीप तो है ही है, साथ ही साथ ये कैसे हैं, जो कोरल द्वीप हैं उनके तौर पर देखे जाते हैं। और द्वीपों का पूरा समूह बड़े पैमाने पर 11वीं डिग्री चैनल के द्वारा विभाजित होता है, मतलब जो इलेवेंथ डिग्री चैनल है उसके द्वारा ये डिवाइड होता है, ऐसे दिया हुआ है। आप बताइए इसमें से जो, अ, कथन है उसमें सही कौन सा है। जो यहाँ राज्यों के नाम है वो दिए हुए हैं, अंडमान द्वीप के बारे में कहा जा रहा है, निकोबार द्वीप के बारे में कहा जा रहा है, लक्षद्वीप के बारे में कहा जा रहा है, या जो द्वीप है, अ, दीव है उसके विषय में कहा जा रहा है। प्रश्न आपने देखा, देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है ये लक्षद्वीप के बारे में कहा जा रहा है। इसमें प्रवाल द्वीप कौन सा है ये आप जानते हैं तो बहुत आराम से गेस कर लेंगे। ये लक्षद्वीप के बारे में कहे गए जितने भी स्टेटमेंट है वो परफेक्ट बैठते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी हवाएं भूमध्य क्षेत्र के ऊपर बहती हैं, यानी which of the wind mention below blow over the Mediterranean region. ये सिरेको है, मिस्ट्रल है या चिनूक है या सभी हैं, कौन सा होगा? तो इसमें आप जैसा देख रहे हैं इसका पहला दूसरा तो सही है, सिरेको और मिस्ट्रल, लेकिन चिनूक का इससे कोई कनेक्शन नहीं है, तो हम सी को चुनते हैं, पहला और दूसरा। मतलब यहाँ चिनूक को देखा जाए तो इसका क्षेत्र शीतोष्ण महाद्वीपीय जो जलवायु वाला इलाका है वहां पर होता है। इसके बाद प्रश्न संख्या इकसठ को देखिए, निम्नलिखित में से किसके, अ, निम्नलिखित में से किसने सदन के नेता का कार्यकाल का प्रावधान किया है? यहाँ पर पूछने का मतलब यह है कि which of the following has provision of the office of the leader of the house. अब नीचे आपको बताना है कि भारत के संविधान में से इसका प्रावधान किया गया है या संसद का अपना कानून बना है उसमें प्रावधान किया गया है, आचरण के नियम और व्यवसाय की प्रक्रिया के तहत इसे लाया गया है या इसमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा होगा। प्रश्न संख्या इकसठ को आप पूरा देख रहे हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, rules of procedure and conduct of business, ये इसका हिस्सा है, मतलब यहीं से उद्घृत है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या बासठ, यहाँ पे दो स्टेटमेंट है। तो कहा जा रहा है कि शपथ लिए बिना लोकसभा का एक निर्वाचित सदस्य सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है लेकिन मतदान नहीं कर सकता है। और उसके बाद दूसरे स्टेटमेंट में कहा गया कि ऐसा सदस्य संसद, जो संसद के विश-, विशेषाधिकार होते हैं, यानी जो स्पेशल पावर होती है और प्रतिरक्षा, उनका भी पात्र होता है, मतलब विशेषाधिकार इसको भी मिलते हैं। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। यहाँ पर कहा गया जो शपथ ग्रहण न किया हुआ सदस्य है उसके बारे में।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला, इसमें से कोई भी जो है वो सही नहीं, दोनों के दोनों गलत हैं। जब तक कोई सदस्य शपथ नहीं लेता है तब तक वो मतदान नहीं कर सकता है और ना ही सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है। और यहाँ दिया है कि वो भाग ले सकता है, और यही बात जो है ये दूसरे वाले पे भी फिट बैठती है, तो इसमें कुछ भी सही नहीं है, दोनों गलत है। इसके बाद 63 को देखिए, संवैधानिक आपातकाल यानी जो कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी है उसका मेंशन कहाँ पर किया गया है, तो ये आर्टिकल 355 और भाग 17 है, या आर्टिकल 355 और भाग 18 है, या 356 17 है, या 356 18 है। बताइए इसमें से कौन सा पेयर सही होगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है आप जानते हैं कि ये आर्टिकल 356 और पार्ट 18 है, ये वाला सही है इसका। संवैधानिक आपातकाल का मतलब ये होता है कि किसी राज्य में संवैधानिक मशीनरी जो है वो पूरी तरह से असफल हो जाती है, तब ऐसी कंडीशन में इसे लागू किया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं 64, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रश्न में कहा गया कि मुख्यमंत्री किसी जोनल काउंसिल में शामिल किए गए सभी राज्यों में से रोटेशन के आधार पर एक वर्ष की अवधि के लिए जोनल काउंसिल के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। उसके बाद जो सेकंड स्टेटमेंट, स्टेटमेंट दिख रहा है आपको, उसमें कहा गया कि सेंट्रल जोनल काउंसिल में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश तथा मध्य प्रदेश राज्य ये आते हैं। जोनल काउंसिल के अलग अलग क्षेत्र हैं, तो उसमें इतने सारे राज्य जो हैं वो सेंट्रल जोनल काउंसिल का हिस्सा है। और जोनल काउंसिल राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत स्थापित एक वैधानिक निकाय है, ये संवैधानिक नहीं है बल्कि वैधानिक है, ऐसा इसमें कहा गया। वही चीज़ यहाँ अंग्रेजी में है, जिसे कि आपने देखा, the chief ministers of state included in the each zonal act as vice chairman, जो वाइस चेयरमैन होते हैं उसकी हैसियत से ये एक्ट करते हैं of the zonal council for the zonal by zone by rotation, मतलब यहाँ रोटेशन होता है क्रमवार तरीके से घूम फिर कर सब जोनों में ये आता है। और each holding office for a period of one year at a time. और दूसरे वाले में कहा जा रहा है कि सेंट्रल जोनल काउंसिल जो है उसके अंदर जो स्टेट्स आती हैं, छत्तीसगढ़ है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है और मध्य प्रदेश है। Zonal council are statutory body, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है बल्कि सिचुएटरी बॉडी है, और इनको एस्टेब्लिश किया गया था जो 1956 का एक्ट था उसके थ्रू। तो आपको इसमें से सही कथन का चुनाव करना है। पूरा प्रश्न आपने देखा, देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। जितने हैं सभी सही हैं। जोनल काउंसिल के बारे में यहाँ परफेक्ट है। अध्यक्ष जो इनका होता है वो केंद्रीय गृह मंत्री होता है, जो कि प्रत्येक जोनल काउंसिल का अध्यक्ष माना जाता है। और उपाध्यक्ष के तौर पे यहाँ पे जो रोटेशन चलता है, मतलब जिस राज्य का रोटेशन है उसके मुख्यमंत्री यहाँ पे उपाध्यक्ष हो जाएंगे। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं 65। In the case of decreasing और increasing the vote, voting age limit, मतलब इसमें ये कहा गया कि in the case of decreasing और increasing the voting age limit in India the act containing this provision must be passes by. मतलब भारत में जो मतदान की आयु सीमा है उसको घटाने अथवा बढ़ाने के लिए जो अधिनियम पारित, पारित किया जाता है उसको कैसे पारित किया जा सकता है? तो राष्ट्रपति का आदेश होगा तब पारित किया जा सकता है, या संसद अपना साधारण जो बहुमत वाला काम है उससे इसे ला सकती है, या विशेष बहुमत लाना पड़ेगा, या विशेष बहुमत होगा और साथ में आधे राज्यों की परमिशन भी होनी चाहिए। तो आप बताइए इसमें से कौन सा प्रावधान होगा मतदान की जो आयु है उसको घटाने या बढ़ाने के संदर्भ में। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, special majority of parliament and consent of half of the state, मतलब राज्यों की भी इसमें अनुमति होनी चाहिए, तो डी वाला इसका सही होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं छाछठवें को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी में मुख्य कोर उद्योग के रूप में वर्गीकृत नहीं है?
कहने का मतलब ये है कि which of the following is not industry classified as a core industries in the index of industrial production. IIP का मतलब क्या है? इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो इसमें से बताइए कौन सा शामिल नहीं है, जो नहीं है वही वही आपको चूज करना है। तो यहाँ पे कोल है, इलेक्ट्रिसिटी है, रियल एस्टेट है, नेचुरल गैस है, ऑटोमोबाइल है और फर्टिलाइजर। तो इसमें जैसा कि आपने देखा इसका सी वाला हो जाएगा। तीसरा और पांचवा इसमें शामिल नहीं है। तीसरे और पांचवें का मतलब यह है कि रियल एस्टेट इसमें नहीं है और ऑटोमोबाइल सेक्टर इसमें नहीं है, बाकी जितने हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। सड़सठवां, अर्थव्यवस्था में अपस्फीति को नियंत्रित करने के लिए मौद्रिक नीति समिति जो है यानी एमपीसी, उसके द्वारा निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश की जाती है? नगद आरक्षित अनुपात यानी सीआरआर में कटौती कर दी जाती है, बैंक दर को बढ़ा दिया जाता है और रेपो रेट में कमी करने की सिफारिश की जाती है। तो बताइए इसमें से कौन कौन सा काम इनके द्वारा किया जाता है। वही चीज़ यहाँ अंग्रेजी में है कि which of the following may be recommended by monetary policy committee यानी MPC to control deflation in the economy, decrease in cash reserve ratio मतलब इसे डिक्रीज कर दिया जाए, या फिर बैंक रेट को इंक्रीज कर दिया जाए, या जो रिवर्स रेपो रेट है उसको डिक्रीज कर दिया जाए। बताइए। तो इसका जैसा कि आपने देखा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला, यानी पहला और तीसरा तो सही है, लेकिन जो दूसरा वाला है जिसमें बैंक रेट को ही बढ़ाने की बात की जा रही है वो गलत है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या अड़सठ को देखिए। यहाँ दो स्टेटमेंट है और उसमें से जो सही है उसका चुनाव आपको करना है। कॉमर्शियल पेपर एक अनसिक्योर्ड मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है जिसे कि एक वचन पत्र के रूप में जारी किया जाता है, और कारपोरेट्स, प्राथमिक डीलर और अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान जिन्हें कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा निर्धारित छत्र सीमा के तहत अल्पकालिक संसाधन जुटाने की अनुमति दी गई है, वो वाणिज्यिक पत्र जारी करने के हकदार हैं, ऐसे कहा गया। तो यहाँ पर आपको देखना है कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न संख्या अड़सठ को आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें दोनों सही है, मतलब कॉमर्शियल पेपर जो होता है ये एक अनसिक्योर्ड मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट होता है, issue in the form of promissory note. ये जो इसका प्रॉमिस नोट होता है उसके थ्रू इसे जारी किया जाता है, ऐसा आपने देखा। फिलहाल इसका दोनों सही है। इसके बाद प्रश्न संख्या उनहत्तर यानी सिक्सटी नाइन को देखते हैं। यहाँ पर दो चीज़ें दी हुई हैं, मतलब दो इंडेक्सेस के नाम दिए हैं, तो आपको ये बताना है कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसमें से कौन कौन सा जारी किया जाता है। पहला जो है वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है और दूसरा जो है वो लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स है। बताइए इसमें से कौन सा मैच करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, केवल दूसरा वाला। यहाँ अगर आप देखें तो दूसरा वाला सही है और जो पहला वाला है वो गलत है। मानव विकास सूचकांक को किसने जारी किया है? यहाँ अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी अर्थशास्त्री जो महबूब उल हक हैं उनके द्वारा इसे विकसित किया गया था और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी जो यूएनडीपी है उसकी मानव विकास रिपोर्ट कार्यालय के द्वारा इसको जारी किया जाता है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसको जारी करने वाली संस्था कौन सी है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या सत्तर, यहाँ कहा गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में कि यह क्या चीज़ है। यह विश्व बैंक समूह की संस्था है, संयुक्त राष्ट्र की संस्था है, एक एनजीओ है या इसमें से कोई नहीं है, इसकी हैसियत क्या है? तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका सी वाला सही है, ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है, मतलब ये क्या है, एक स्वयंसेवी संस्था है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम स्विट्जरलैंड का जो कोलोग्री जिनेवा है वहां पर स्थित है और ये गैर सरकारी संगठन के तौर पे देखा जाता है, सदस्यता आधारित संगठन है और दुनिया के जो बड़े बड़े निगम हैं उनमें इसे गिना जाता है, आप जानते ही। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। इकहत्तरवां, ऑपरेशन वार्प स्पीड यानी ओ डब्ल्यू एस, ये किससे जुड़ा हुआ है? कोविड नाइन्टीन के टीकाकरण के विकास से, या फिर अरब महासागर के जो देश हैं उनको चिकित्सकीय सहायता देने के लिए, या विदेशों से भारतीय नागरिकों को वापस देश लाने के लिए या वापस घर लाने के लिए, कोविड नाइन्टीन टीकों के वितरण के लिए अमेरिकी सरकार की एक पहल है। इसमें से ये क्या चीज़ है बताइए। प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, यानी कोविड नाइन्टीन का जो टीका है उसके वितरण के लिए ये अमेरिकी सरकार के द्वारा यानी यूएस गवर्नमेंट के द्वारा एक इनिशिएटिव के तौर पर यूज़ हो रहा है। इसे आपने देखा। और इसमें अगर देखा जाए तो जो निदान है, विकास है, निर्माण है, वितरण है, इन सबको ध्यान में रखा गया है। इसके बाद 72 को देखिएगा, यहाँ बात हो रही है जी फोर वायरस के बारे में। तो निम्नलिखित में से किस बीमारी से इसका कनेक्शन है? हर वायरस जो है वो नुकसानदेह ही होता है, जीवाणुओं की तरह इसमें लाभदायक और हानिकारक दोनों कैटेगरी नहीं पाई जाती है। वायरस है तो वो नुकसान करेगा। अब इसमें से जी फोर वायरस से कौन सा रोग हो जाता है बताइए? कोविड नाइन्टीन, एड्स, इबोला या स्वाइन फ्लू? तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें स्वाइन फ्लू इससे होता है, इसे जी फोर वायरस कहा जाता है और इससे जो फैलने वाली बीमारी है वो स्वाइन फ्लू है। एक नया शोध अभी हाल ही में जारी हुआ है और इसमें कहा गया कि दुनिया में सुअरों की सबसे बड़ी आबादी वाला देश तो चीन है, ये आप जानते ही हैं। और वैज्ञानिकों ने इन्फ्लुएंजा वायरस के एक हाल ही में उभरे हुए स्ट्रेन की पहचान की है, जो कि चाइनीज जो सुअर हैं उनके अंदर संक्रमण के तौर पर दिखाई देता है। और जी फोर जो है वायरस है ये स्वाइन फ्लू का जो नया स्ट्रेन आया है उसके अंतर्गत दिखाया गया है। इसके बाद आगे चलते हैं तो चीन जो है वो वायरसों की फैक्ट्री ऐसे ही नहीं कहा जाता है, उसके कई सारे रीज़न हैं। हाल ही में खबरों में देखा गया जो नियोवाइज नाम का वर्ड है, इसका मतलब क्या है, मतलब ये किससे संबंधित है ये आपको बताना है। यहाँ पर बात हो रही है नियोवाइज की, तो ये कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है या फिर एक माइक्रो प्रोसेसर है या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है या फिर एक कॉमेट है जो कि अभी रिसेंटली दिखाई दिया है और ये अर्थ को बार बार विजिट करता है। तो इसको विजिट करने का जो पिछला टाइम पीरियड था वो आज से 6800 साल पहले का था। बताइए इसमें से कौन सा सही है? तो इसका भी करेक्ट आंसर जो है वो डी हो जाएगा। देखने में लगता है अविश्वसनीय कि 6800 साल के अंतराल के बाद ये पृथ्वी को देखने आया, मतलब पृथ्वी को विजिट किया, उसके पास से गुजरा कहने का मतलब है। तो डी वाला इसका सही है। आगे चलते हैं, इसमें अगर देखा जाए तो ये कॉमेट है और हाल ही में खोजा गया धूमकेतु जिसे कि C two thousand twenty F three कहा गया और बाद में इसे नियोवाइज के नाम से भी जाना गया। तो नासा के एक टेलीस्कोप के द्वारा इसको खोजा गया है और 22 जुलाई को ये पृथ्वी के सबसे नज़दीक था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौहत्तर, मंगोलियाई कंजूर क्या चीज़ है? मतलब मंगोलियन कंजूर की बात हो रही है। तो ये चाइनीज प्रोजेक्ट है to develop solar farm in Gobi desert, military exercise है कजाकिस्तान और मंगोलिया के बीच में, या फिर इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट जो मैन्युस्क्रिप्ट है उसके तौर पे इसे मंगोलिया में देखा जाता है, या इसमें से कोई नहीं। तो जैसा आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला, ये इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट मैन्युस्क्रिप्ट है यानी पांडुलिपि है जो कि मंगोलिया से संबंध रखती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें कुल मिलाकर जो खंडों की संख्या है, मतलब इसके कितने पार्ट हैं, तो 108 खंडों में बटा हुआ पूरा एक ग्रंथ है। अगले प्रश्न को देखा जाए तो इसमें पचहत्तरवें में दो स्टेटमेंट है। आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सी क्वांटम प्रौद्योगिकी के एप्लीकेशन के तौर पे यूज हो सकती है। तो पहले वाले में कहा गया इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देखने में भलाई है, क्योंकि साइंस में जो टर्म होते हैं वो इंग्लिश के होते हैं।
Quantum computing can be used in precise navigation for defence and civilian application, accelerated drug development by accurate chemical simulation. और दूसरे वाले में कहा गया कि क्वांटम जो मेट्रोलॉजी है, यहाँ पे देख लीजिए, quantum metrology can provide more capable means, यहाँ नीचे आप देखिए, of defecting, defecting stealth aircraft, submarines and also mineral exploration and water resource management. मतलब इसमें कौन कौन सा इसका एप्लीकेशन है वो आपको चूज करना है, देखकर बताइए। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब दोनों ही एप्लीकेशन है। कोई भी चीज़ होती है, कोई टेक्नोलॉजी होती है तो इसका एक से ज़्यादा एप्लीकेशन यानी अनुप्रयोग होता है, और ये दोनों आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छिहत्तर, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यानी एनएसआईएल, इसके बारे में आपको कुछ कथन दिए हैं, उस पर विचार करके बताना है सही क्या है। तो यह भारत सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी है जो कि डीओएस यानी जो अंतरिक्ष विभाग है उसके प्रशासनिक नियंत्रण में आती है। और इसरो की ये वाणिज्यिक शाखा है जिसकी प्रारंभिक जिम्मेदारी भारतीय उद्योगों को उच्च प्रौद्योगिकी अंतरिक्ष संबंधी जो गतिविधियां हैं उनको करने में सक्षम बनाना है। तो आप बताइए इसमें से सही कौन सा है। जैसा कि आपने देखा इसका सी वाला हो जाएगा, दोनों ही इसके काम है। Consider the following statement with reference to New Space India Limited, तो इसके बारे में जो दोनों स्टेटमेंट है वो परफेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सतहत्तर, हाल ही में नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड यानी एनसीएमसी खबरों में था, इसी के रिस्पेक्ट में यहाँ पर कुछ कथन दिए हैं। तो ये दिया हुआ है कि एक व्यक्ति इसका उपयोग निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से कर सकता है, मतलब इसको किस पर्पज से यूज किया जा सकता है, वो पर्पज यहाँ से आपको चूज करना है। तो पहला वाला है बस ट्रेवल में आप यूज कर सकते हैं, या रिटेल परचेज में यूज़ कर सकते हैं, टोल टैक्स प्लाजा जो होते हैं वहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, मनी निकालने के लिए, विड्रॉ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर पार्किंग चार्ज के तौर पे आप इसे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बताइए कौन सा होगा। सेवेंटी सेवन, यहाँ बात हो रही है जो एनसीएमसी है यानी नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि ये जितने भी क्षेत्र आप देख रहे हैं वहाँ पे इसे यूज़ किया जा सकता है। दिल्ली मेट्रो की जो एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन है वहाँ पे नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड सेवा को पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लॉन्च किया गया था। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 78 को देखिएगा। 7 अगस्त 2020 को मनोज सिन्हा ये केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के दूसरे उपराज्यपाल के तौर पे नियुक्त होते हैं। तो इसका मतलब है कि ये सेकंड पोजीशन पे हैं, दूसरे नंबर के हैं। तो पहले वाले कौन थे? पहले वाले का नाम आपको बताना है। ये इंजेती श्रीनिवासन थे या राधा कृष्ण माथुर थे, गिरीश चंद्र मुर्मू थे या इसमें से कोई नहीं। तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका सी वाला हो जाएगा। इससे पहले इनके जो पूर्ववर्ती थे वो गिरीश चंद्र मुर्मू थे। सी वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट होगा। 79 को देखिए, भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज जिन्होंने कि 9 दिसंबर 2020 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के जितने भी प्रारूप होते हैं उनसे संन्यास लेने की घोषणा की। ये कौन है? मतलब ना तो वो वनडे खेलेंगे, ना टी ट्वेंटी खेलेंगे, ना ही कोई टेस्ट खेलेंगे। तो ये पार्थिव पटेल है, महेंद्र सिंह धोनी है, सुरेश रैना है या इसमें से कोई नहीं। तो इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा ए वाला। पार्थिव पटेल जो है ये सत्रह साल की उम्र में भारत के लिए टेस्ट क्रिकेट खेलने वाले सबसे युवा खिलाड़ियों के तौर पे गिने जाते थे और अपने छत्तीसवें जन्मदिन पे इन्होंने पूरी तरह से संन्यास ग्रहण करने की घोषणा की है। तो ए वाला इसका सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए अस्सीवें नंबर के प्रश्न को, 2020 में साहित्य क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार ये किसको दिया गया है? साहित्य के क्षेत्र में जो नोबेल दिया जाता है वो किसको मिला है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो लुई ग्लस्क हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं लुई ग्लक इन्हें कहा जाता है।
आठ अक्टूबर 2020 को इन्हें साहित्य का नोबेल मिला और मजे की बात यह है कि ये किसी किताब के लिए नहीं दिया गया, बल्कि इनकी जो सुस्पष्ट काव्यपूर्ण वाणी थी या कवितापूर्ण वाणी थी, मतलब आप कह सकते हैं पोएटिक वॉइस, उसकी खूबसूरती के लिए दिया गया है। तो इससे ये सिद्ध होता है कि पुरस्कार सिर्फ किताबों पर ही नहीं दिए जाते, बल्कि व्यक्तित्व पर भी दिए जाते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, 81 को देखिएगा। यहाँ पे एम एस पावर पॉइंट के बारे में कहा गया कि ये किस चीज़ का उदाहरण है। आप माइक्रोसॉफ्ट जो पूरा उसका गुट है उसे देखते हैं तो उसके अंदर एम एस वर्ड है, एम एस पावर पॉइंट है, एक्सेल है। तो इसमें से पावर पॉइंट क्या चीज़ है? ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, प्रोसेसिंग डिवाइस है या ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें से क्या चीज़ है? तो इसमें अगर देखा जाए तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन के तौर पे ही हम इसे यूज़ करते हैं पीपीटी आदि बनाने के लिए। इसके बाद 82 को देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा व्यावसायिक लेखांकन सॉफ्टवेयर है? टैली, कोरल ड्रा, बिजी, कौन सा होगा बताइए। यहाँ पर जो बिजनेस सॉफ्टवेयर है या बिजनेस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है उसकी बात हो रही है। और इसमें से देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब पहला और तीसरा टैली और बिजी। लेकिन कोरल ड्रा इससे जुड़ा हुआ नहीं है। कोरल ड्रा एक वेक्टर आधारित डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर है और इसका उपयोग जो लोगो आदि बनाने के लिए बनाने का काम होता है, इसके अलावा फ्लैक्स, ब्रोशर आदि जो निमंत्रण कार्ड होते हैं उनकी डिजाइनिंग में होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरासी को देखिए। एक एंड्रॉयड डिवाइस बूट नहीं कर सकता अगर उसमें यह नहीं हो, मतलब उसमें जो बूटिंग का प्रोसेस होता है वो नहीं हो सकता अगर उसके अंदर कोई चीज़ नहीं है। अब कौन सी चीज़ नहीं होगी? लोडर, असेंबलर, कंपाइलर या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो जैसा आप देख रहे हैं इसका डी वाला हो जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम अगर किसी एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर नहीं है, मान लीजिए आपके स्मार्टफोन से ऑपरेटिंग सिस्टम ही उड़ गया तो वो बूट नहीं कर पाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखिए 84 एक्सेल जो है यानी एम एस एक्सेल, ये सॉफ्टवेयर किसी भी सेल में वर्तमान दिनांक दर्ज करने के लिए जो शॉर्टकट कुंजी इस्तेमाल करता है वो कौन सी है? कीबोर्ड की जो कुंजियाँ होती हैं उनके बारे में दिया है। तो ये जो C T R L, C T R L आप यहाँ पे देख रहे हैं, यानी कंट्रोल प्लस प्लस ये सिंबल बना हुआ है, इसे देख लीजिए। मतलब यहाँ पे जो C T R L command है उसे आप दबाएंगे, प्लस प्लस भी दबाएंगे और ये वाला जो है, ये जो सिंबल होता है हिंदी में बनता है, ये कॉमा होता है, इसको आप दबाएंगे, या फिर शिफ्ट वाला कंट्रोल है या फिर आल्ट वाला कंट्रोल है, इसमें से कौन सा होगा? तो इसे अगर देखा जाए तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो पहला वाला ही सही है, C T R L plus F. इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, कंप्यूटर से संबंधित वायरस का पूर्ण रूप क्या है? V I R U S, ये इसका फुल फॉर्म है, मतलब शॉर्ट रूप आप देख रहे हैं और इसका फुल फॉर्म आपको देखना है। तो virtual information resource under storage ये है, या फिर virtual internet resources under seized, या फिर vital information resource under seized, या फिर vital internet resource under storage. इसमें से फुल फॉर्म जो वायरस वर्ड है उसका क्या होगा? और जैसा आप देख रहे हैं इसका सी वाला हो जाएगा, इसमें vital information resource under seized, ये वाला जो इसका प्रोनाउंसिएशन है ये सही है। अगले प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो भारत जो है, मतलब भारत देश की बात की जा रही है, ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग इसका जो है ये 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को स्थापित किया गया था और जिस कानून के तहत इसकी स्थापना की गई है वह है protection of human rights act यानी P H R A nineteen ninety three, और इसे protection of human rights amendment act two thousand six के द्वारा संशोधित भी किया गया है, यानी उसमें सुधार किया गया है। और आयोग के एक अध्यक्ष और चार पूर्णकालिक सदस्य होते हैं और इसके अलावा चार जो है वो डीम मेंबर होते हैं, मतलब वो डीम्ड सदस्य के तौर पे काम करते हैं। तो आपको इसमें से बताना है कि सही क्या है। यहाँ पर जो ह्यूमन राइट कमीशन है उसके बारे में बात हो रही है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, इसमें तीनों ही सही है, कोई दिक्कत नहीं है, डी वाला ऑप्शन इसका परफेक्ट होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं 87। यहाँ कहा गया कि जैसा कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी एनपी, माफ कीजिएगा एनसीपीसीआर इसके द्वारा परिभाषित किया गया है, बच्चे की परिभाषा ये किस उम्र तक मानी जाती है, यानी बच्चा किसी चीज़ को कब माना जाएगा, छः वर्ष की आयु तक, चौदह वर्ष की आयु तक, सोलह वर्ष की आयु तक या अट्ठारह साल की आयु तक। तो इसमें अगर देखा जाए तो जो आयु निर्धारित की गई है वो जीरो से लेकर अट्ठारह है, ऐसे में इन्हें बच्चे माने जाएंगे, मतलब चाइल्ड माना जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए 88 राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है, नंद कुमार साई हैं या फिर रामेश्वर उरांव है, उर्मिला सिंह है, हर्ष चौहान है, इसमें से कौन से होंगे? तो इसमें अगर देखा जाए तो डी वाला हो जाएगा, हर्ष चौहान जी हैं यहाँ पे वर्तमान तौर पे। इसके बाद 89 को देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब यहाँ पर कहा गया कि भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी फसाई की बात हो रही है, food safety and standard authority of India इसे कहा जाता है। ये एक ऑटोनोमस बॉडी है और इसमें स्थापित करने वाला जो मंत्रालय है वो स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय है, जिसके द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया था। और भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण खाद्य और सुरक्षा मानक अधिनियम 2006 के तहत स्थापित किया गया है। इसके अध्यक्ष को केंद्र सरकार नियुक्त करती है, जो वर्तमान में या पूर्व में कभी भारत सरकार के सचिव के पद पर काम कर चुका हो, मतलब वो एक आईएएस ऑफिसर होता है। तो आप बताइए इसमें से कौन सा होगा, जो सही है उसका चुनाव आपको करना है और इसमें जितने हैं वो सभी सही हैं, तीनों इसके परफेक्ट हैं, इसीलिए हमने डी का चयन किया है। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या नब्बे को देखिए, परमाणु ऊर्जा विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, इसके वर्तमान में मिनिस्टर कौन है? ये हर्षवर्धन है या राजनाथ सिंह है, अमित शाह है या इसमें से कोई नहीं है? तो इसमें आपने देखा इसका डी वाला हो जाएगा, इसमें से कोई नहीं, कोई भी जो है वो परमाणु ऊर्जा विभाग के मिनिस्टर नहीं है। तो परमाणु ऊर्जा विभाग जो है ये भारत के प्रधानमंत्री के अधीन एक विभाग होता है और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है, ये आपने पढ़ा ही होगा। भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी जो है ये परमाणु ऊर्जा विभाग के मंत्री हैं और डॉक्टर जितेंद्र सिंह परमाणु ऊर्जा विभाग के राज्य मंत्री, ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या इक्यानवे, यहाँ पे अक्षय ऊर्जा के स्रोत इसमें से कौन कौन से हैं ये आपको बताना है, यानी जो रिन्यूएबल एनर्जी होती है उसके भंडार के तौर पे कौन कौन सा है। विंड है, बायोगैस है, थर्मल है, energy made from waste material है और टाइडल एनर्जी है, इसमें से कौन सा होगा? तो आप जानते हैं कि इसके जो विकल्प हैं उसमें अगर देखा जाए तो ये सभी आते हैं, इसका जो डी वाला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, मतलब यहाँ पे विंड एनर्जी भी है, बायोगैस भी है, तापीय ऊर्जा जो है ये भी आप देख रहे हैं। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखें इसका बी वाला सही होगा। बी का मतलब ये हुआ कि पहला, दूसरा, चौथा और पांचवा, लेकिन तीसरा वाला नहीं। ये जो तापीय विद्युत ऊर्जा है इसमें कोयले का इस्तेमाल होता है या ताप उत्पन्न करने के लिए किसी खनिज का इस्तेमाल होता है, तो ये नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं हो सकता। बाकी जितना आप देख रहे हैं वो सभी नवीकरणीय ऊर्जा यानी अक्षय ऊर्जा के स्रोत के तौर पर देखे जाते हैं, जिसमें कि हवा आप देख रहे हैं, बायोगैस देख रहे हैं, या जो वेस्ट मटेरियल होता है उससे बनी हुई ऊर्जा या ज्वारीय ऊर्जा। तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है वो ज़्यादा सही होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नाइन्टी टू को देखिएगा, यहाँ डिस्कवरी और डिस्कवरर का नाम दिया है, उसे आपको मैच कराना है। तो यूरेनियम है, पोलोनियम है, अल्फा रेज है और गामा रेज है। इसके डिस्कवर, जो डिस्कवर करता है यानी खोज करता है उनके नाम आप देख लीजिए, पॉल विलार्ड है, रदरफोर्ड है, हेनरी बेकरेल है और मैडम क्यूरी है। किसने किसको खोजा था बताइए?
तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, यानी तीसरा, चौथा, दूसरा, पहला, और उसी हिसाब से इसे मिला लेंगे। यूरेनियम को किसने खोजा था? हेनरी बेकरल ने। पोलोनियम की खोज मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी, इन दोनों ने की थी। और अल्फा किरणों की खोज रदरफोर्ड ने की थी, गामा रेज को खोजने वाले विलार्ड थे। इस हिसाब से इसे मिलाएंगे। अगले प्रश्न को देखिए 93, यहाँ पर कहा गया कि what could be possible uses of hydrogen fuel cell यानी एच एफ सी इन व्हीकल। तो यहाँ पर कुछ यूज दिए हुए हैं, जिसमें पहले वाले में कहा गया कि hydrogen is a clean fuel, so no emission of carbon monoxide, hydrocarbon and particulate mat-, particulate matter would occur. मतलब इसमें जो हाइड्रोजन है वो कैसी गैस है, ये क्लीन फ्यूल के तौर पे देखा जाता है, तो किसी भी प्रकार का प्रदूषण नहीं फैलेगा। और ओनली वाटर इज, यहाँ नीचे आप देख रहे हैं residue of hydrogen fuel cell which can be use in desert areas. मतलब इसमें जो उत्पाद के तौर पे या अपशिष्ट के तौर पे निकलता है वो सिर्फ पानी होता है और उसको डेजर्ट एरिया में यूज़ किया जा सकता है, मतलब उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद ये बताया गया कि हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो होता है, इसे चलने वाले जो वाहन होते हैं उसमें भारी वाहन ज़्यादा होते हैं। तो ये मजे की बात है, भारी वाहनों को चलाने के लिए ज़्यादा ऊर्जा चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक वाहन केवल हल्के वाहनों तक ही सीमित है। तो इसमें आपको ये बताना है कुल मिलाकर कि जो एच एफ सी है उसका इस्तेमाल इसमें से कौन कौन सा हो सकता है। अच्छे से देख लीजिएगा, और आप जानते हैं कि ये तीनों ही इसके इस्तेमाल है, कोई डाउट नहीं है यहाँ पे। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या चौरानवे को देखिए। यहाँ पे कहा गया है ह्यूमेटेक्ट, ये जो है ये क्या चीज़ है, और इसके विषय में यहाँ कुछ चीज़ें हैं। ये ह्यूमेक्टेंट है। अब इसके विषय में कहा गया है कि use to keep things electrically charge, या use to keep things dry, use to keep things moist, या नॉन ऑफ द एबव, मतलब चीज़ों को गीला रखने के लिए, सूखा रखने के लिए, या फिर उन्हें आवेशित रखने के लिए। बताइए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें अगर आप देखें तो इसका जो सी वाला है मतलब वस्तुओं को नम बनाए रखने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, और इसका नाम है ह्यूमेटेक्ट, ह्यूमिडिटी से बना हुआ है। ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है, आर्द्रता होता है, तो उससे बना हुआ है। इसके बाद प्रश्न संख्या पंचानवे, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट के बारे में पूछा जा रहा है कि उसकी यूनिट क्या होती है। जूल पर किग्रा डिग्री सेल्सियस होती है, जूल पर किग्रा होती है, जूल पर, अ, डिग्री सेल्सियस होती है, या इसमें से कोई नहीं होती है। तो इसमें अगर देखा जाए तो जो विशिष्ट ऊष्मा है उसकी इकाई जूल प्रति किग्रा डिग्री सेल्सियस होती है। तो इसमें जो ऑप्शन है वो कौन सा सही होगा, ए वाला सही होगा। आगे चलते हैं, वैसे विशिष्ट ऊष्मा कहते किसको हैं, तो किसी पदार्थ का जो इका-, इकाई द्रव्यमान होता है उसका ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए, मतलब इकाई द्रव्यमान जो होता है उसका अगर ताप आपको एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है तो उसके लिए जो ऊष्मा की मात्रा चाहिए होगी उसको स्पेसिफिक हीट कहेंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छियानवे, यहाँ पर दो स्टेटमेंट है, उसमें से दो नहीं बल्कि तीन स्टेटमेंट है और इसमें से आपको जो सही है उसका चुनाव करना है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान को पानी के लिए ट्रिपल पॉइंट कहा जाता है, त्रिक बिंदु कहा जाता है। और फोर डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर है उसको पानी का अधिकतम डेंसिटी वाला जो टेम्परेचर है वो माना जाता है, मतलब चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सर्वाधिक होता है और जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है। तो आप बताइए कि इसमें से स्टेटमेंट कौन सा सही है, नाइन्टी सिक्स और इसका डी हो जाएगा, तीनों सही है। चार डिग्री सेल्सियस पर जो पानी की डेंसिटी होती है वो मैक्सिमम होती है। यही कारण है कि जो झील होती है ठंडे इलाकों की, ऊपरी सतह जम जाती है लेकिन अंदर पानी वैसे ही जल अवस्था में रहता है, द्रव अवस्था में, और जो जलीय जीव है वो मरते नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका डी वाला सही है। नाइन्टी सेवन को देखिए, इसमें ये कहा गया कि दूरदृष्टि दोष यानी हाइपरमेट्रोपिया जो होता है, इससे पीड़ित व्यक्ति ये स्पष्ट रूप से उन वस्तुओं को नहीं देख पाता जो कि लंबी दूरी पर रखी हुई है, कम दूरी पर रखी गई है, या दोनों छोटी और लंबी दूरी दोनों की वस्तुओं को ये नहीं देख पाता, या इसमें से कोई नहीं। तो दूर दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष ये दोनों आपने पढ़े होंगे और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। दूर दृष्टि दोष लिखा है तो इसका उल्टा समझिए, मतलब दूर दृष्टि दोष से अगर पीड़ित है तो वो जो नज़दीक वाली चीज़ें हैं उन्हीं को नहीं देख पाएगा, इसीलिए बी वाला सही है। और जो निकट दृष्टि दोष है तो वो दूर वाली चीज़ों को साफ नहीं देख पाएगा, और जो जरा दृष्टि दोष होता है उसमें दोनों ही जो चीज़ें होती हैं वो साफ नहीं दिखाई देती। फिलहाल इसे हमने देखा और उसके बाद 98 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा समूला जड़, यानी यहाँ आप देख रहे हैं टैप रूट के तौर पे देखी जाती है, जो समूला जड़ है उसके तौर पे किसे देखा जाता है बताइए। तो इसमें अगर देखा जाए तो डी वाला हो जाएगा, जितने भी हैं वो सभी इसी प्रकार के प्रकार के तौर पर देखे जाते हैं। मतलब इसमें आप देखिए कुंभ रूपी है यानी नेपीफॉर्म है, या फ्यूजीफॉर्म है, या राइजोफोरा है, या इसके अलावा कोनिकल है और ट्यूबरस है। ये जितनी भी वेराइटी आप देख रहे हैं ये सभी समूला जड़ के ही प्रकार है, यानी जो टैप रूट है उसके तौर पे देखी जाती है। तो डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे 99 है, which part of human brain control muscular activities, यानी जो मस्कुलर एक्टिविटीज ह्यूमन बॉडी में होती है उसको कंट्रोल करने का काम मनुष्य के मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा करता है? आगे वाला हिस्सा करता है, या ऑक्सीपिटल जो पार्ट होता है वो करता है, पेरिटोल करता है, या थैलेमस ग्लैंड, ग्लैंड जो होती है उसके द्वारा इसे कंट्रोल किया जाता है। यहाँ पर बात हो रही है मांसपेशियों की, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा जो पेरिटोल होता है उसके द्वारा इसे कंट्रोल किया जाता है। फ्रंटल जो होता है यानी आगे का भाग वो त्वचा की गतिविधियों को कंट्रोल करता है, और जो ऑक्सीपिटल होता है वो जो आंख और निगाह वाली चीज़ें होती हैं, मतलब आंखों को कंट्रोल करता है, ये आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 100 यानी अंतिम प्रश्न। इसमें यह कहा गया कि which of the following pair is not correctly match. तो पहले वाले में अल्जाइमर के बारे में, रोगों के बारे में इसमें कहा गया है। तो अल्जाइमर जो है इसमें यादाश्त गायब होने लगती है और ये बुढ़ापे का रोग है। पार्किंसन में जो शरीर के अंग हैं वो कांपने लगते हैं। हंटिंगटन जो होता है ये एक जेनेटिक डिफेक्ट है, और डिमेंशिया जो होता है उसमें जो सेंट्रल, अ, हमारा नर्वस सिस्टम होता है उसके अंदर न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम आ जाती है, यानी जो विकार है वो आ जाता है। तो आप बताइए कि इसमें से नॉट करेक्टली मैच कौन सा है। इसमें जो डी वाला है वही होगा। डिमेंशिया के अंतर्गत जो न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है यानी पूरा नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब, डिस्टर्ब हो जाता है, ये वाला गलत है। डिमेंशिया क्या है, ये पागलपन कहा जाता है। वैसे पागल कहना किसी को अच्छी बात नहीं है, लेकिन ये पागलपन ही होता है। और इसमें जो संज्ञानात्मक गिरावट है वो देखी जाती है। भूलने की बीमारी भी इसमें होती है और लोग अजीब अजीब सा बर्ताव करने लगते हैं। बाकी सब सही है। तो यहाँ तक हमने इस टेस्ट को कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।